Welcome students, कैसे हैं सभी? आपका अपने चैनल Quick Science में बहुत बहुत वेलकम है। जैसा कि हम CTET Science Paper-2 की तैयारी कर रहे हैं, जो आपका एग्ज़ाम बहुत ही अब जल्दी होने वाला है, तो ये सीरीज़ आज का जो हम टॉपिक कर रहे हैं, बेसिकली टॉपिक नंबर 18, इसमें हम एक टॉपिक नहीं तीन टॉपिक एक साथ कवर कर रहे हैं। और जो आपके नोट्स हैं उसमें भी आप देखेंगे तो मैंने तीनों को एक साथ कर रखा है। सेल, कोशिका, इससे संबंधित काफ़ी क्वेश्चंस बने हैं और पूरी उम्मीद है इस बार भी एक क्वेश्चन बन सकता है। Nutrition in plant and animal, जो पोषक होते हैं प्लांट और एनिमल में, वो कैसे पोषक लेते हैं और कैसे उनका डाइजेशन करते हैं कंप्लीट, वो सारा हम पढ़ने वाले हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है आज आपके लिए। यहाँ से 100% आपको दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और जब जब पेपर ऑफलाइन हुआ है तो ये देखा गया है कि बायोलॉजी से क्वेश्चन ज़्यादा आए हैं एज़ कंपेयर टू जब पेपर ऑनलाइन हुआ। और इस बार पेपर फिर ऑफलाइन है तो बायोलॉजी सेक्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये आज की क्लास, क्लास 18, जिसमें हम टॉपिक 18, तीन टॉपिक एक साथ कवर करेंगे। इनसे रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बने हैं सारे के सारे आज हम क्लास में कवर करने वाले हैं। क्लास लेंदी रहेगी क्योंकि टोटल 80 क्वेश्चन है जो हमें देखने हैं। अगर आपको नोट्स चाहिए साइंस Paper-2 के लिए तो आप उसके रिगार्डिंग मेरे को मेरी मेल आईडी या Whatsapp पर मैसेज कर सकते हैं। वन ट्वेंटी रुपीज़ की पेमेंट करनी होगी। नोट्स प्लस सारी प्रीवियस ईयर विद आंसर्स आपको मिल जाएँगे। नोट्स का बेनिफिट ये होगा, जब लास्ट टाइम में रिवीजन करेंगे तो ये पूरी पूरी सीरीज़ देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये आप अब देख लेंगे। उसके बाद सिर्फ नोट्स से क्या करना होगा, रिवीजन करना होगा, तो वो बहुत वहाँ पर आपके लिए हेल्प हो जाएगी। तो मेरी पूरी, मेरी पूरी ये रहेगी कि आप उनको लें और उनके साथ साथ ये टॉपिक सीरीज़ देखें। बस ये दोनों काम आप कर लेंगे तो डेफिनेटली आप साइंस Paper-2 में, क्योंकि पेपर ऑफलाइन है, बहुत अच्छा मौका है, बहुत ही बेहतरीन 25 प्लस स्कोर करने का साइंस में। जब बच्चे पिछली बार ऑनलाइन पेपर में भी 27-28 नंबर ला सकते हैं, इवन मेरे पास कुछ स्क्रीनशॉट भी हैं, आप कहेंगे तो मैं दिखा दूँगी, 27-28 नंबर भी बच्चे लेकर आए हैं साइंस Paper-2 में, ऑनलाइन में भी। तो ऑफलाइन में तो ये बहुत अच्छा मौका है कि आप 25 प्लस जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा मतलब जो नंबर है लेके आए। देखिए 27-28 वाले बच्चे कम थे, लेकिन 22, 21, 22, 23 वाले बच्चे बहुत थे। उस बार, इस बार जो 22-21 वाले बच्चे हैं वो 25 प्लस में आ सकते हैं और जो 27-28 वाले हैं वो फिर से ही 28-29 स्कोर जो है कर सकते हैं। दो तरह के बच्चे होते हैं, बहुत डीपली पढ़ते हैं और एक क्या होता है बस उनको ये होता है कि 20 प्लस आ जाए। तो दोनों के लिए ये बहुत ही बेस्ट हैं। जो डीपली पढ़ेंगे वो और अच्छा स्कोर करेंगे, जो ऊपर ऊपर से पढ़ते हैं खाली टॉपिक सीरीज देख लेंगे, प्रीवियस ईयर देख लेंगे, वो भी 20 प्लस नंबर जो है अपने साइंस Paper-2 में ले आएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और देखते हैं पहला क्वेश्चन।
जो Ctet Science 2012 में बना। Which of the following group of word can be correctly identified with rhizobium? निम्न में से किस समूह को राइजोबियम के साथ सही ढंग से पहचाना जा सकता है? देखिए जो राइजोबियम होता है आपको पता है, ये हम पीछे भी पढ़ चुके हैं, ये बैक्टीरिया होता है। क्या होता है? ये जीवाणु होता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जीवाणु है जो कहाँ पाया जाता है? लेग्यूमिनस प्लांट जो होते हैं, जो फलीदार पौधे होते हैं, जैसे मटर का पौधा, चने का पौधा, तो ये फलीदार पौधे होते हैं, लेग्यूमिनस प्लांट होते हैं। इनकी रूट नोड्यूल्स में, जड़ों की ग्रंथियों में ये बैक्टीरिया राइजोबियम बैक्टीरिया पाया जाता है। और ये क्या काम करता है? जो लाइटनिंग के समय सॉइल में नाइट्रोजन आ जाती है, उस नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है, उस नाइट्रोजन को प्लांट तक पहुँचाने में मदद करता है। और वहाँ प्लांट में नाइट्रोजन को ज़रूरत होती है प्रोटीन सिंथेसाइजिस के टाइम पे, तो ये नाइट्रोजन का फिक्सेशन करता है, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है राइजोबियम बैक्टीरिया। और ये पेड़ों की जड़ों में रहता है, तो ये एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप भी जो है वहाँ शेयर करता है। इस रिलेशन में क्या होता है, दोनों एक दूसरे पर डिपेंड होते हैं। तो ये क्या करता है, प्लांट से, क्योंकि खुद खाना नहीं बनाता, प्लांट से न्यूट्रिएंट लेता है और बदले में प्लांट को क्या देता है, नाइट्रोजन जो है वो वहाँ तक पहुँचाने में मदद करता है। तो क्लियर हुआ होगा, ऑप्शन नंबर थ्री जो है यहाँ पर आंसर हो जाएगा। ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, जड़ों की ग्रंथियों में पाया जाता है और ये फलीदार लेग्यूमिनस प्लांट है। तो ऑप्शन थ्री हुआ answer. Next question second important है, Nutrition in animal में चैप्टर में हम देखते हैं, ये 2012 में क्वेश्चन बना। ये जो हमारी एलिमेंट्री कनाल होती है, आहार नाल होती है, इसका जो सही क्रम है वो हमें यहाँ पर बताना है। तो सबसे पहले आपका माउथ आता है, उसके बाद आपकी ग्रासिका आती है, इसोफेगस आता है, जिससे जो खाना होता है वो क्या होता है, मसल्स के थ्रू क्या होता है, नीचे की तरफ को खिसकता है। और खिसकते हुए ये इसोफेगस का मुंह कहाँ खुलता है, ये आपका जो स्टमक होता है, ये जो आमाशय होता है, वहाँ जाकर इसका मुंह खुल जाता है। तो ये माउथ में हमने क्या कर, माउथ आएगा सबसे पहले, फिर ईगो, फिर आपका इसोफेगस ग्रासिका आएगी, उसके बाद आपका स्टमक आता है, आमाशय आता है, और फिर आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन होती है जहां पर कंप्लीट डाइजेशन ऑफ फूड होता है। अगर क्वेश्चन बने क्या लार्ज इंटेस्टाइन में भी कोई डाइजेशन का प्रोसेस होता है, नहीं, जो फूड का डाइजेशन है वो कंप्लीट प्रोसेस वहाँ पर स्मॉल इंटेस्टाइन में ही ख़त्म हो जाता है। और लार्ज इंटेस्टाइन में तो क्या होता है, पानी जो होता है वहाँ से वो यूरिया वाला जो प्रोसेस होता है वो लार्ज इंटेस्टाइन में वहाँ होता है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन तक ही आपका जो डाइजेशन है वो कंप्लीट होकर जो जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स हैं वो आपके ब्लड में सप्लाई वहाँ से उनका एसिमिलेशन, स्वांगीकरण वहाँ से हो जाता है। तो ये हमारा एक सही ऑर्डर होता है। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री, अब देखिए ये 2012 में भी बना, 2015 में भी बना। The correct sequence of complex process involve in the digestion of food. भोजन के पाचन में शामिल जटिल जो प्रक्रियाएं होती हैं उनका सही क्रम क्या है ये हमको बताना है। सबसे पहले हम अंतग्रहण करते हैं, इंजेक्शन करते हैं, खाने को लेते हैं। फिर खाने का क्या होता है, उसका डाइजेशन होता है। क्या होता है? उसके बाद उसका डाइजेशन होता है, पाचन होता है, स्टमक में जाकर शुरू हो जाता है पाचन की प्रक्रिया और धीरे धीरे वो स्मॉल इंटेस्टाइन तक आकर पूरी तरह से क्या होती है, आपकी पाचन की प्रक्रिया जो है वो कंप्लीट हो जाती है। तो पहले अंतग्रहण होगा, फिर डाइजेशन होगा, फिर अवशोषण होता है, एब्जॉर्प्शन होता है। जो खाने में इंपॉर्टेंट जैसे प्रोटीन है उनका वो कंप्लीट हो गए हैं तो उन वो अमीनो एसिड में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो वो जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स हैं फूड के अंदर वो क्या होते हैं, वो एब्जॉर्ब होते हैं। तो डाइजेशन के बाद उनका अवशोषण होता है, एब्जॉर्प्शन होता है। तो पहले उनका एब्जॉर्प्शन हुआ स्मॉल इंटेस्टाइन में और स्मॉल इंटेस्टाइन में ही आपकी जो ब्लड की वेसल्स हैं, ब्लड की जो नलियाँ होती हैं वो जुड़ी हुई होती हैं और वहाँ से क्या हो जाता है, जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट जैसे अमीनो एसिड जो प्रोटीन है वो अमीनो एसिड में कन्वर्ट हो गया, जैसे जो शुगर है वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो गई है, तो वो सारी वहाँ से क्या हो जाता है, उसके बाद ब्लड के अंदर जो है उनका एसिमिलेशन होता है, स्वांगीकरण होता है। तो एब्जॉर्प्शन के बाद उनका क्या होता है, उनका सप्लाई होता है और उस सप्लाई को ही हम एसिमिलेशन, स्वांगीकरण कहते हैं। और सबसे लास्ट में आपका क्या होता है, निष्कासन होता है, इजेशन होता है, जिसमें आपका जो जो वेस्ट मटीरियल है वो आपके रेक्टम के थ्रू एनस के माध्यम से क्या होता है, बाहर निकल जाता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो यहाँ पर सही सीक्वेंस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर जो 2012 में बना, 2014 में बना और 2015 में बना, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। Study the following statement with reference to the villi of small intestine. क्षुद्रांत में जो दीर्घ रोम होते हैं उनके संदर्भ में कौन सा कथन सही है ये हमें बताना है। The statement which enable the villi to absorb the digested food. देखिए एब्जॉर्प्शन होता है ना तो वो स्मॉल इंटेस्टाइन में ही हो रहा है, तो उसमें कौन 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 से कथन यहाँ पर दीर्घ रोम को पचे हुए भोजन को अवशोषित करने में यहाँ पर होते हैं वो हमें यहाँ पर बताने हैं। देखिए जो विली होती हैं ये हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में आप देखेंगे एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा है, ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं इस तरह से। ये विलियाँ जो हैं हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में होती हैं और यही जो हम खाना लेते हैं उनका एब्जॉर्प्शन होता है और इन्हीं में क्या होता है, नीचे की तरफ जो ब्लड वेसल्स हैं, जो ब्लड की नलियाँ होती हैं वो होती हैं और उसके बाद जो जितना भी खाना इंपॉर्टेंट उनके जो अमीनो एसिड में कन्वर्ट हो गया, अदर न्यूट्रिएंट्स जो है वो क्या होते हैं ब्लड के थ्रू ही क्या होते हैं हमारी बॉडी में सप्लाई हो जाते हैं। फिर तो दे विली के बारे में यहाँ पर they are finger like outgrowth, बिल्कुल फिंगर लाइक आउटग्रोथ होते हैं और थाउजेंड्स होते हैं नंबर में, बहुत ज़्यादा नंबर में होते हैं। ये उंगली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती हैं और इनकी संख्या हज़ारों में होती है। दे हैव थिन वॉल्स, बिल्कुल हम ये पढ़ते हैं इनकी भित्ति जो है नोट्स में आप देखेंगे लिखा है इनकी भित्ति बहुत पतली होती है, तो ये बात भी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगी। They have network of thin and small blood vessel close to the surface. अभी मैं बार बार समझा रही थी कि जो इनकी सतह है उनके निकट क्या होता है, सूक्ष्म रुधिर जो वाहिनी होती है उनका जाल फैला होता है और उसी से क्या होता है, ये जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स हैं आपके पूरी बॉडी में ब्लड के थ्रू चले जाते हैं। They have small pores through which food can easily pass. देखिए यहाँ पर बस एब्जॉर्प्शन तक की बात हो रही है तो उसके संदर्भ में ए बी सी यहाँ पर सही होंगे। It means option number three जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। तो याद रखना है, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। फिंगर लाइक आउटग्रोथ होते हैं, इनकी थिन वॉल्स होती है और इनके जो नेटवर्क ऑफ थिन जो है ब्लड वेसल्स हमें देखने मिलती हैं, इनकी जो सरफेस होती हैं वहाँ पर। तो ए बी सी यहाँ पर सही हुआ, ऑप्शन नंबर थ्री मेरा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो 2012 में बना और 2015 में बना, which of the following set is the combination of organ of human digestive system that do not carry out any digestive function. निम्न में से मानव पाचन तंत्र के भागों के संयोजन का वह कौन सा समुच्चय है जो कोई पाचन कार्य नहीं करता, मतलब जहाँ पर कोई भी डाइजेस्टिव प्रक्रिया जो है, फंक्शन जो है वो नहीं होता, तो वो होता है हमारा ईसोफेगस। देखिए वकल कैविटी जो हमारी मुख गुहिका है उसमें जो हमारा खा, खाना होता है उसमें जो स्टार्च होती है, जो मंड होता है, वो आपको पता है किसमें कन्वर्ट हो जाता है, वो शुगर में कन्वर्ट हो जाता है, माल्टोज में कन्वर्ट हो जाता है। तो खाने की पचने की प्रक्रिया वकल कैविटी से शुरू हो जाती है, मुख गुहिका से शुरू हो जाती है। लेकिन ईसोफेगस क्या करता है, ग्रासिका क्या करती है, जो हमारे गले से सीधे खाने को कहाँ पहुँचाती है, हमारे स्टमक तक लेकर जाने का काम करती है। तो यहाँ पर कोई डाइजेस्टिव फंक्शन नहीं होता। सेम ऐसी लार्ज इंटेस्टाइन में, और जो आपका मलाशय होता है, रेक्टम होता है, जहाँ से वेस्ट मटीरियल आपकी बॉडी से निकल जाता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। इन तीनों में कोई भी डाइजेस्टिव फंक्शन, पाचन प्रक्रिया जो है वो यहाँ पर नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर बना है, the part of alimentary canal which receive bile juice from the liver and store it in a gall bladder. यहाँ पर आहार नाल का वह कौन सा भाग है जो यकृत से पित्तरस ग्रहण करके इसे पित्ताशय में संग्रहित करता है। देखिए यहाँ पर बात हो रही है स्मॉल इंटेस्टाइन की, इसको इस बाइल जूस की बहुत ज़रूरत होती है, किसके डाइजेशन में, फैट के डाइजेशन में। और जिनका गैल ब्लैडर, जिनका पित्ताशय निकल जाता है, उनको दिक्कत होती है फैट वाले जो भोजन है उनको डाइजेस्ट करने में। बेसिकली ये जो बाइल है, ये जो पित्त रस है, ये बना कौन रहा है, ये बनाता है लीवर। लेकिन ये लीवर बनाने के बाद थोड़े समय के लिए कहाँ स्टोर होता है, हमारे गैल ब्लैडर में, पित्ताशय में। और ये वहाँ से फिर कब निकलता है, जब इस हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में फैट का डाइजेशन हो रहा होता है, तो उस समय ये जो आपका बाइल जूस है ये स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है। पेनक्रियाज भी कुछ इंपॉर्टेंट जूसेस जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में भेजता है और वहाँ पर कंप्लीट डाइजेशन जो है वो फिर होता है। तो फैट के डाइजेशन में ये बाइल जूस मदद करता है और इसको कौन रिसीव करता है, इसको स्मॉल इंटेस्टाइन जो है, क्षुद्रांत जो है वो रिसीव करती है। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंथ जो 2012 में बना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण के संदर्भ में। In this process solar energy is converted into chemical energy. बिल्कुल यहाँ पर जो सोलर एनर्जी है सन की प्रेजेंस में क्लोरोफिल के साथ होकर यहाँ पर जो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर है वो आपका केमिकल एनर्जी वहाँ, मतलब सोलर एनर्जी जो है केमिकल रिएक्शन वहाँ पर होती है और वहाँ पर जो कार्बोहाइड्रेट है वो वहाँ पर फॉर्म हो जाता है। तो बिल्कुल ये बात सही हो जाएगी, जो रासायनिक ऊर्जा है, सौर ऊर्जा है, वो रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है।
अब यहाँ पर जो फोटोसिंथेसिस है, प्रकाश संश्लेषण है, बिल्कुल उसमें कार्बन डाइऑक्साइड और six H two O, carbon dioxide और वाटर का प्रयोग होता है in the presence of sunlight और क्लोरोफिल की एक्टिवेशन में, और फिर वहाँ पर प्रक्रिया होकर कार्बोहाइड्रेट बन जाता है। और वो कार्बोहाइड्रेट जो वहाँ पर बना वो हमारा बाद में, क्योंकि हर टाइम जो खाना वहाँ पर बना वो पत्तियों को हर समय थोड़ी चाहिए, तो पत्तियाँ क्या करती हैं उनको स्टार्च की फॉर्म में, याद रखेंगे उस कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च मंड की फॉर्म में क्या करती हैं, अपनी पत्तियों में स्टोर कर लेती हैं। तो ये सारे पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। ए भी सही है, बी भी सही है। अब यहाँ पर सी पॉइंट में कह रहा है कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है। देखिए कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, ऑक्सीजन फिर वहाँ पर रिलीज होती है, तो सी हो गया गलत। और यहाँ पर कह रहा है कि कार्बन मोनोऑक्साइड जो है उसको कंज्यूम करता है, नहीं कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड को कंज्यूम करता है। इस वजह से सी और डी गलत, ए और बी सही। ऑप्शन नंबर वन मेरा answer. Next question, question number eight, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो 2013 में ये क्वेश्चन बना। दो ऑर्गेनिज्म हैं, दो जंतु हैं जो एक दूसरे के दो जीव हैं जो एक दूसरे के अच्छे मित्र हैं और एक साथ रहते हैं। एक क्या करता है, उसको शेल्टर देता है, आवास देता है, न्यूट्रिएंट देता है, और दूसरा क्या करता है, भोजन बनाता है और उसको प्रदान करता है। तो जब दो ऑर्गेनिज्म इस तरह से रहते हैं, जैसे प्लांट में अभी हमने देखा था राइजोबियम रह रहा था, तो प्लांट और राइजोबियम के बीच सिम्बायोटिक रिलेशनशिप वो वहाँ पर कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही होगा, इसे हम सहजीवन बोलते हैं। इसी का एक और एग्जाम्पल आपको पता होना चाहिए, फंगाई और एल्गी। ये जो फंगाई और एल्गी होते हैं ये यहाँ पर दोनों भी सिम्बायोटिक रिलेशनशिप जो है वो शेयर करते हैं, क्योंकि ये खाना बनाता है और ये अदर जो आवास है, न्यूट्रिएंट्स हैं, वो उसको प्रदान करता है। तो फंगाई और एल्गी में भी सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, राइजोबियम और प्लांट के अंदर भी सिम्बायोटिक रिलेशनशिप हमें देखने को मिलता है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही होगा। ऑटोट्रॉप्स वो होते हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं, जैसे प्लांट हो गए। हेट्रोट्रॉप्स वो होते हैं, विषम पोषण वो होते हैं जो हम होते हैं, जो दूसरों पर निर्भर होते हैं भोजन के लिए। पैरासिटिक, ये परजीवी वो होते हैं जिसको किसी होस्ट की बॉडी चाहिए होती है, जैसे जूं वगैरह हो गई, वो हमारे सिर में है, हमारे सिर से क्या उन्हें न्यूट्रिएंट्स ले रही हैं, जैसे खटमल वगैरह हो गई, लीचीज हो गई, ये सब क्या है एग्जाम्पल हैं किसके, पैरासाइट के। जैसे इसी में एक एग्जाम्पल आता है अमर बैल, कॉस्कुटा, ये पेड़ों पर चढ़ी हुई रहती है बैल। तो यहाँ पर क्या होता है, ये बेल को क्या चाहिए, एक होस्ट बॉडी चाहिए जहाँ से ये न्यूट्रिएंट जो है वो लेते हैं, तो वो पैरासाइट्स होते हैं। ये सब Nutrition in plants वाले चैप्टर में लिखा है। तो ऑप्शन नंबर फोर मेरा यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन्थ जो 2013 में बना, in the alimentary canal the swallowed food move downward because, आहार नाल जो हमारी पाचन नली होती है उसमें में निकला गया भोजन नीचे की ओर गति करता है, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है मसल्स में in the wall of food pipe. जो हमारी ग्रास नली है, हमारी जो ग्रासिका है, उसकी भित्ति की जो पेशियाँ होती हैं वो क्या करती हैं, वो संकुचन करती हैं और उसी वजह से जो खाना है वो नीचे की तरफ खिसक जाता है और हमारे अमाशय, हमारे स्टमक तक पहुँच जाता है। तो ऑप्शन वन यहाँ पर सही है। ये क्वेश्चन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सेल वाले चैप्टर से क्वेश्चन है, बार बार ये क्वेश्चन बने हैं कि कौन से प्लांट सेल के अंदर कंपोनेंट होते हैं, कौन से एनिमल सेल के। 2013 में भी क्वेश्चन बना और 5 जनवरी 2022।
बाईस में भी ऑनलाइन पेपर में भी क्वेश्चन बना। यहाँ पर हमें कॉम्बिनेशन में वो कॉम्बिनेशन सेलेक्ट करना है जिनमें खाली किसकी बात हो रही होगी, जंतु कोशिका, एनिमल cell की ही बात हो रही है। तो हम नोट्स में पढ़ते हैं एनिमल cell और प्लांट cell में क्या क्या डिफरेंस है, कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं जो एनिमल cell में होते हैं और प्लांट cell में नहीं होते या प्लांट cell में होते हैं। अब देखिए हम प्लांट cell पादप कोशिका की जब बात करते हैं तो वहाँ पर हम देखते हैं उनमें एक एक्स्ट्रा लेयर होती है जिसे हम कोशिका भित्ति cell वॉल बोलते हैं। और ये एनिमल cell, ये जो जंतु, हम भी एनिमल cell की कैटेगरी में, हमारे अंदर cell वॉल नहीं होती, हमारे अंदर केवल जो बाहरी लेयर होती है cell की वो cell मेम्ब्रेन होती है। तो यहाँ पर एनिमल cell की बात कर रहा था, cell वॉल की वजह से ये दोनों ऑप्शन हो गए यहाँ पर बाहर। अब देखिए यहाँ पर क्लोरोप्लास्ट, चौथे ऑप्शन में हरित लवक, प्लास्टिड, क्लोरोप्लास्ट, हरित लवक, ये केवल प्लांट में ही पाया जाता है क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस में रोल प्ले करता है। तो फोर्थ ऑप्शन भी क्या हो गया यहाँ से बाहर, तो थर्ड ऑप्शन ही होगा मेरा आंसर। Cell मेम्ब्रेन, क्रोमोसोम जो हमारे न्यूक्लियस केंद्रक के अंदर होते हैं, राइजो राइबोसोम जो प्रोटीन के सिंथेसाइज में, प्रोटीन को सिंथेसाइज करने में मदद करते हैं राइबोसोम, और ये हमारे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जो है वहाँ पर चिपके रहते हैं। नोट्स में मैंने थोड़ा थोड़ा करके सबके बारे में लिख रखा है तो उनको आप एक बार ज़रूर देख कर जाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया जो होती है ये एनर्जी ग्रह, यहाँ पर ऊर्जा जो है हमारी स्टोर होती है, power house of the cell जो कहलाता है, पावर हाउस ऑफ द कोशिका जो कहलाता है वो माइटोकॉन्ड्रिया ही होता है। तो ये तीन, ये सारे के सारे कंपोनेंट जो हैं आपके cell के किसमें पाए जाते हैं, ये एनिमल cell में, जंतु कोशिका में देखने को मिलते हैं। तो वही हमें सेलेक्ट करना था, ऑप्शन थ्री मेरा यहाँ पर आंसर है। 2014 में बना क्वेश्चन, यहाँ पर हमसे लेंथ जो है स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन, क्षुद्रांत और बृहदांत की जो लंबाई है उनका रेशियो पूछ रहा है। तो नोट्स में आप देखेंगे वहाँ पर साफ साफ लिखा है जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसकी लेंथ कितनी होती है, 7.5 होती है, और लार्ज इंटेस्टाइन की जो लेंथ होती है वो वहाँ पर 1.5 होती है। पॉइंट से पॉइंट करेगा, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन फाइव जा, तो फाइव रेशियो वन जो है यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकेंड। तो ये बहुत सिंपल था। तो याद रखेंगे जो लेंथ है वो ज़्यादा किसकी होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन की होती है, लेकिन अगर विड्थ की बात करें, चौड़ाई की बात करें तो वो ज़्यादा होती है किसकी, लार्ज इंटेस्टाइन की। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन जो 2014 में बना। एक एनिमल है जो पॉप आउट करता है अपने स्टमक को। एक जंतु कैल्शियम कार्बोनेट के कठोर कवक, कवच वाले जंतुओं के कोमल भागों को खाने के लिए अपने मुख को, मुख से अपने आमाशय को बाहर निकलता है। कवच को खोलने और कोमल पदार्थ को खाने के पश्चात वो अपने आमाशय को क्या करता है, जंतु के शरीर में वापस चला जाता है। वो आमाशय जो है जंतु के शरीर में वापस चला जाता है, जहाँ आहार जो है वो धीरे धीरे पचता है। तो यहाँ पर हमें एनिमल का जो नेम है वो यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर बात हो रही है स्टार फिश की, इसको आप ध्यान रखेंगे। एक एनिमल है जो अपने स्टमक को बाहर निकालता है और जो सॉफ्ट मटेरियल है उसको खाता है, और खाने के बाद क्या होता है उसको फिर से क्या करता है, अपने स्टमक को अंदर कर लेता है और धीरे धीरे स्लोली डाइजेस्ट करता है फूड को। तो यहाँ पर बात हो रही है तारा मछली की, स्टार फिश की। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, ये देखिए अमीबा की बात हो रही है। देखिए अमीबा और पैरामीशियम जो होते हैं, पहली बात तो ये कैसे ऑर्गेनिज्म होते हैं, cell वाले चैप्टर में, कोशिका वाले चैप्टर में पढ़ते हैं हम, ये हमारे यूक्रियोटिक एनिमल होते हैं। दो तरह के, देखिए you, eukaryotic animal है, यूक्रियोटिक की कैटेगरी में आते हैं। दो तरह के कैटेगरी होती है, एक प्रोक्रियोटिक होती है। प्रो मतलब पहले, जो पहले थे, जो बेसिकली प्रो हैं जिनमें वेल डिफाइंड केंद्रक जो न्यूक्लियस है वो नहीं होता प्रोक्रियोटिक में। और इसके एग्जाम्पल होते हैं, सिंपल याद रखेंगे, bacteria, blue green algae, cyanobacteria, ये सारे के सारे एग्जाम्पल होते हैं प्रोक्रियोटिक के। और ये आपके हमेशा सिंगल सेल ही होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं। एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। यूनिसेलुलर होते हैं, सिंगल होते हैं, कौन से? प्रोक्रियोटिक। प्रो माने पहले, पहले वाले सेल जिनमें वेल डिफाइंड केंद्रक न्यूक्लियस जो है वो देखने को नहीं मिलता है। ब्लू ग्रीन एल्गी, बैक्टीरिया इसके उदाहरण है। फिर दूसरे होते हैं यूक्रियोटिक। बेसिकली ये यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं और मल्टी सेलुलर भी हो सकते हैं। प्रोक्रियोटिक केवल यूनिसेलुलर होते हैं, सिंगल कोशिकाएँ वाले होते हैं, लेकिन जो यूक्रियोटिक सेल होते हैं जो आगे चल के अब विकसित हुए वो सिंगल सेल भी हो सकते हैं और वो मल्टी सेलुलर भी हो सकते हैं। जैसे हम यूक्रियोटिक में आते हैं और हम मल्टी सेलुलर हैं, लेकिन अमीबा और पैरामीशियम जो हैं वो यूक्रियोटिक की कैटेगरी में तो आते हैं, लेकिन वो क्या है, वो सिंगल सेल हैं, वो सिंगल, सिंगल सेलुलर हैं, यूनिसेलुलर हैं। और ये जो यूक्रियोटिक होते हैं इनमें वेल डिफाइंड केंद्रक, जो केंद्रक होता है, जो न्यूक्लियस होता है, वो इनमें वेल डिफाइंड फॉर्म में जो है वो पाया जाता है, जबकि प्रोक्रियोटिक में नहीं पाया जाता। बहुत सारे पॉइंट्स मैंने बताए और यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो ये जो सूडोपोडिया होते हैं अमीबा में, बेसिकली अमीबा की बात कर रहा है। देखिए अमीबा एक ऐसा सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, ये क्या करता है, ये सब फंक्शन करता है। तो सिंगल सेल भी सारे फंक्शन कर सकता है, ये इजेशन करता है, है ना, एब्जॉर्प्शन करता है, खाने को खाता है, फिर उसका बाहर उसको निकालता भी है। तो ये सारे फंक्शन जो है वहाँ पर करता है एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म में। तो इसके फॉल्स फीड होते हैं, मतलब ये अपने पैर जो है नकली के बना लेता है चलने के लिए और खाने को कैप्चर करने के लिए, और बाद में इनको ख़त्म कर देता है। तो ये जो फॉल्स फीड होते हैं, ये जो नकली पादाब होते हैं, इन्हें हम बोलते हैं सूडोपोडिया। तो बेसिकली ये सूडोपोडिया किस लिए होते हैं अमीबा में? मूवमेंट और कैप्चर ऑफ फूड के लिए। क्या करते हैं अमीबा को? अमीबा को गति देते हैं और भोजन पकड़ने में ये फॉल्स फीड जो है अमीबा यहाँ पर बना लेता है। और इसमें वेल डिफाइंड केंद्रक न्यूक्लियस होता है, इसी वजह से ये यूक्रियोटिक की कैटेगरी में भी आता है। तो ऑप्शन फोर मेरा यहाँ पर आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो 2014 में बना। थोड़ा जल्दी जल्दी देखेंगे क्योंकि हमें 80 क्वेश्चन देखने हैं टोटल मिलाकर। यहाँ पर वो ऑर्गेनिज्म पूछ रहा है जो किसकी कैटेगरी में आते हैं, जो पैरासाइट परजीवी की कैटेगरी में आते हैं, मतलब जो किसी होस्ट पर डिपेंडेंट हैं अपने भोजन के लिए। सब नोट्स के अंदर वहाँ पर अच्छे से एग्जाम्पल्स ये सब लिखे हुए हैं। देखिए एल्गी जो है ये क्या होता है, ये ऑटोट्रोप्स होता है, ये अपना खाना खुद बनाता है फोटोसिंथेसिस की प्रेजेंस में, तो एल्गी यहाँ से बाहर हो जाएगा। सेम ऐसी जो लाइकेन है ये भी तो एल्गी ही होता है, जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप मैंने बताया था आपको कि एल्गी और किसके बीच में होता है, जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप एल्गी और फंगाई के बीच में होता है, तो वहाँ पर ये जो एल्गी होता है ये लाइकेन ही होता है। तो लाइकेन और फंगाई क्या होते हैं, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप शो करते हैं, तो ये भी यहाँ से हट गया।
मशरूम क्या होते हैं? ये सेप्रोफाइट्स होते हैं, मृत जीवी पर निर्भर होते हैं, तो ये भी यहाँ से हट जाएगा। सेम ऐसी ईस्ट खमीर जो होता है ये फंगाई का उदाहरण है, ये सारे यहाँ से हट जाएंगे। लाइस जो जू हो गया आपका, कॉस्कुटा अमरबेल जो दूसरे पेड़ों पर चढ़ जाती है, बड बैड बग हो गया, खटमल हो गया, और जो आपकी लीचीज हैं जोक हो गई, ये सारे क्या हैं, ये किसी होस्ट से क्या करते हैं, आपने देखा होगा खून चूसते हैं, वहाँ से न्यूट्रिएंट जो हैं वो लेते हैं, तो ये सब पैरासाइट की कैटेगरी में आते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर सही हो जाएगा। बी ई एफ एच क्या है मेरे यहाँ पर जो है वो आपके पैरासाइट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 2014 में ही बना, पंद्रहवा क्वेश्चन है। यहाँ पर हमें करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन जो है यहाँ पर बताने हैं। जो प्रोकैरियोटिक हैं, पुराने टाइम के, पहले टाइम के जो प्रोकैरियोट्स हैं वो डू नॉट हैव न्यूक्लियस, उनमें केंद्रक नहीं होता, ये बात बिल्कुल सही है। उनमें वेल डिफाइंड जो न्यूक्लियस है, केंद्रक है, वो नहीं पाया जाता, तो ये बात तो हो गई यहाँ पर सही। और इसके एग्जाम्पल क्या होते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी मैंने आपको बताया, बैक्टीरिया बताया, ये उसके उदाहरण होते हैं। और प्रोकैरियोट्स के बारे में मैंने एक चीज़ और बताई कि ये हमेशा यूनिसेलुलर होंगे, सिंगल सेल होंगे। तो और यहाँ पर ये कह रहा है जो सिंगल सेल होता है वो सारे फंक्शन कर सकता है, बिल्कुल अमीबा के बारे में पढ़ते हैं, वो प्रोकैरियोट्स में नहीं आता, वो यूकैरियोटिक में आता है, क्योंकि उसमें केंद्रक होता है वेल डिफाइंड, तो वो वहाँ पर सारे कार्य कर सकते हैं। तो ये बात भी यहाँ पर सही हो गई। अब देखिए ब्लू ग्रीन एल्गी जो होते हैं वो एग्जाम्पल है प्रोकैरियोट्स का, बिल्कुल बैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन एल्गी, ये सब प्रोकैरियोट्स के ही उदाहरण होते हैं। ए बी सी तीनों के तीनों सही हैं, मीन्स पहला ऑप्शन ही मेरा यहाँ पर आंसर होगा। बाकी जो ये यूकैरियोट्स होते हैं इनमें वेल डिफाइंड, ये कह रहा है डू नॉट हैव, जबकि इनमें होता है वेल डिफाइंड न्यूक्लियस जो है वो हमें देखने को मिलता है विद अ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। जैसे सेल की मेम्ब्रेन होती है, सेल मेम्ब्रेन, ऐसे न्यूक्लियस की बाहरी मेम्ब्रेन होती है न्यूक्लियस मेम्ब्रेन, और इसके अंदर होता है क्या, न्यूक्लियोल्स। अंदर न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियोल होता है जो हमें देखने को मिलता है। और न्यूक्लियस के अंदर ही क्रोमोसोम होते हैं, और क्रोमोसोम के अंदर क्या होते हैं, जीन होते हैं, ये सब हमें देखने को मिलते हैं न्यूक्लियस केंद्रक के अंदर। तो यूकैरियोट्स में होता है और यहाँ पर कह रहा है नहीं होता, तो डी यहाँ पर गलत है, ए बी सी सही, ऑप्शन नंबर वन मेरा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन, ये भी 2014 में ही बना। Chromosomes are located in nucleus, ये बात बिल्कुल गलत है। देखिए ये न्यूक्लियस होता है, ये न्यूक्लियस की मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन हो गई, ठीक है, केंद्रक जिसे हम बोलते हैं। केंद्रक के अंदर एक होता है क्या, न्यूक्लियोल्स, जिसका सेंटर होता है केंद्रक में। ये ये क्या है, ये न्यूक्लियोल है, ये न्यूक्लियोल होता है, याद रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। राइजोबियम जो राइबोसोम आरएनए जो होते हैं उनका जो प्रोटीन सिंथेसाइज है वो यहाँ पर ही होता है। देखिए जो न्यूक्लियोल्स है ये दोनों प्लांट और एनिमल सेल दोनों में होगा, ये सेंटर में होता है न्यूक्लियस के दोनों के। द मेन फंक्शन क्या होता है, ये प्रोडक्शन करता है ऑफ राइबोसोम। तो राइबोसोम के प्रोडक्शन में इसका बहुत बड़ा रोल होता है न्यूक्लियोल्स का, जो कि किसके अंदर होता है, सेंटर में होता है, किसके, न्यूक्लियस के केंद्र के सेंटर में होता है। तो गुणसूत्र जो होते हैं, जो क्रोमोसोम होते हैं, वो न्यूक्लियोल्स के अंदर नहीं होते, वो तो न्यूक्लियस के अंदर होते हैं। किसके अंदर होते हैं, वो तो न्यूक्लियस के अंदर होते हैं। तो पहला स्टेटमेंट तो हो गया गलत। Gene are located in the chromosome, बिल्कुल न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम और क्रोमोसोम के अंदर जीन होते हैं, तो ये बात बी वाला पॉइंट जो है वो यहाँ पर सही हो गया।
Unicellular organism respire and reproduce, बिल्कुल अमीबा इसका बहुत अच्छा उदाहरण है। एक कोश के जीव क्या करते हैं, श्वसन, श्वसन भी करते हैं और रिप्रोडक्शन भी जो है करते हैं। और जो अमीबा होता है वो बाइनरी फिजन जो है उसके माध्यम से रिप्रोडक्शन करता है। तो बी और सी दोनों सही हो गए, ए मेरा गलत हो गया था, ए गलत होने की वजह से ये सारे ऑप्शन बाहर हो गए, सेकंड ऑप्शन ही मेरा आंसर होगा। The most important function of cell membrane, देखिए cell जो होता है उसकी जो बाहरी लेयर होती है उसे हम cell मेम्ब्रेन बोलते हैं, कोशिका झिल्ली बोलते हैं। और इसका महत्वपूर्ण कार्य क्या होता है, कोशिका के पदार्थों का आवागमन को नियंत्रण करना, control the entry and exit of material from the cell. तो ये बात भी यहाँ पर सही है, बी सी डी यहाँ पर सही है, it means option number second जो है वो मेरा यहाँ पर सही होगा। बाकी न्यूक्लियोल्स के बारे में मैंने यहाँ पर कुछ लिख भी रखा है कि दोनों प्लांट और एनिमल cell में होगा, क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर और न्यूक्लियस दोनों में होता है, तो ये सेंटर में लोकेटेड होता है न्यूक्लियस के। मेन फंक्शन क्या होता है इसका न्यूक्लियोल्स का, प्रोडक्शन ऑफ राइबोसोम्स ये यहाँ पर करता है, ये भी आपको याद रखना होगा। तो इसके अंदर क्रोमोसोम नहीं होते, क्रोमोसोम जो होते हैं वो न्यूक्लियोल्स नहीं, न्यूक्लियस केंद्रक के अंदर होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर आंसर था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर ये पूरा स्ट्रक्चर दे दिया आपको cell को, कोशिका का, और यहाँ से आपसे पूछ रहा है भाई मैचिंग कर लो क्या क्या यहाँ पर है। देखिए जो बाहरी लेयर होती है ये क्या कहलाती है, ये cell मेम्ब्रेन कहलाती है। एनिमल cell की बात हो रही है, देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा है जंतु कोशिका, मतलब हमारी कोशिका की बात हो रही है। एक होती है पादप कोशिका, प्लांट की कोशिका, तो उनमें cell मेम्ब्रेन के साथ साथ cell वॉल कोशिका भित्ति भी देखने को मिलती है जो कि हमारे अंदर नहीं होती। तो cell वॉल वाले सारे ऑप्शन हो गए यहाँ से बाहर। तो ए क्या है, cell मेम्ब्रेन है। बी ये जो होते हैं इस तरह से गोले से स्ट्रक्चर खाली खाली से ब्लैंक आपको दिखाई देंगे, तो ये वैक्यूल्स होते हैं, ये हमारे रिक्तिका होती हैं। ये रिक्तिका जो प्लांट cell है उनमें बहुत बड़ी होती है, जबकि जो हमारे cell होते हैं एनिमल cell उनमें ये छोटे-छोटे होते हैं, जिसी वजह से जो हमारा केंद्रक है वो सेंटर में हो जाता है। लेकिन प्लांट cell में ये वैक्यूल्स जो हैं, ये रिक्तिका जो है बहुत बड़ी होती हैं, और उस वजह से वहाँ पर जो केंद्रक होता है ना वो सेंटर में ना होकर पेरीफेरल साइड में हो जाता है। ये बात भी आपको याद रखनी होगी, कभी-कभी पूछ लेता है कि प्लांट cell में जो न्यूक्लियस होता है क्या वो सेंटर में होता है? नहीं, वो पेरीफेरल होता है, वो साइड में चला जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर वैक्यूल्स जो रिक्तिका है वो बहुत बड़ी होती हैं। तो ये यहाँ पर क्या है, रिक्तिका वैक्यूल्स की बात हो रही है। सेंटर में ये क्या है, ये आपका न्यूक्लियस है, केंद्रक है। और डी यहाँ पर ये बेसिकली किसकी बात कर रहे हैं, जो बीच में भरा होता है न्यूक्लियस होता है, और ये cell मेम्ब्रेन होती है। इसके बीच में एक जेली लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, साइटोप्लाज्म बोलते हैं, कोशिकीय द्रव्य बोलते हैं। तो सेकंड ऑप्शन जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 जो 2015 में बना, यहाँ पर हमें करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन जो है पहचानना है। इररिस्पेक्टिव ऑफ कलर, सभी रंगों की पत्तियां प्रकाश संश्लेषण करती हैं। बिल्कुल ये बात सही, पत्तियों से फर्क नहीं पड़ता। कभी कभी क्या होता है पत्तियां फेडेड हो जाती हैं, लेकिन क्लोरोफिल जो है वो उनके अंदर रहता है, गहराई में रहता है। तो irrespective of colour all leaf carry out photosynthesis, सभी पत्तियां जो है प्रकाश संश्लेषण जो है वहां पर करेंगी। ये बात बिल्कुल सही है, तो यही सही हो जाएगी, बाकी सारे गलत हो जाएंगे। Plant can carry out photosynthesis even without chlorophyll. देखिए क्लोरोफिल नहीं होगा, क्लोरोफिल एक इंपॉर्टेंट पार्ट है फोटोसिंथेसिस का, प्रकाश संश्लेषण का, जब भोजन बनाते हैं अगर क्लोरोफिल नहीं है तो फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, और ये कह रहा है कर सकते हैं, तो इस वजह से ये भी गलत।
Plant with green leaf only carry out photosynthesis irrespective of colour. Green leaves नहीं, कलर उनके फेड हो जाते हैं कभी कभी, तो कलर मैटर नहीं करता। Plant with green leaves only carry out photosynthesis, ये बात भी यहाँ पर क्या हो गई, गलत हो गई। Photosynthesis take place only leaves, ये बात भी यहाँ पर गलत है। जो डेजर्ट प्लांट होते हैं, जो रेगिस्तानी पौधे होते हैं, उनकी जो गूदेदार स्टेम होती है, तना होता है, सक, सकलेंट स्टेम जो होती है, तना जो होता है, वहाँ पर भी क्या होता है, फोटोसिंथेसिस होता है। तो याद रखेंगे लीव्स के अलावा स्टेम जो तना है वहाँ पर भी डेजर्ट प्लांट में फोटोसिंथेसिस हमें देखने को मिलता है। तो डी पॉइंट भी इस वजह से गलत है, तो ऑप्शन ए मेरा यहाँ पर आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे ऑटोट्रोप्स, जो स्वयंपोषी हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं, उनके उदाहरण बताने हैं। कॉस्कुटा यहाँ से बाहर हो गया, मशरूम यहाँ से बाहर हो गया, यहाँ पर भी मशरूम कॉस्कुटा है, तो ये सारे ऑप्शन हो गए बाहर। क्योंकि कॉस्कुटा क्या है, पैरासाइट है, किसी और पर डिपेंडेंट है। सेम ऐसी मशरूम जो है, जो अमर क्षेत्रक होता है, फंगाई कैटेगरी में आता है, ये सेप्रोफाइट्स के अंदर आता है। तो यहाँ पर सारे प्लांट्स आ जाएंगे। देखिए स्पिनच क्या है, टमाटो है, बनाना है, पालक, टमाटर, केला, ये सारे पौधे क्या होते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं, ये ऑटोट्रॉप्स हैं। सेम ऐसी एल्गी जो शैवाल होता है, ब्लू ग्रीन एल्गी, ये भी फोटोसिंथेसिस ही करते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए मेरा आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन जो 2015 में बना, यहाँ पर हमसे रूमिनेंट जो रोमनथी होते हैं वो जंतु बताने। रोमनथी कौन से जंतु होते हैं, जो खाने को क्या करते हैं, आधा अपनी बॉडी के अंदर जाकर स्टमक में पचाते हैं, फिर उसको वापस लेकर आते हैं और फिर उसको पूरे दिन क्या करते हैं, चबाते रहते हैं, फिर बाद में कंप्लीट डाइजेशन करते हैं। आपने देखा होगा बफेलो को, भैंस को, गाय को, हिरन को, ये सारे के सारे क्या होते हैं, ये रूमिनेंट्स की कैटेगरी में आते हैं। हॉर्स जो है वो भी आ जाएगा। ये सारे क्या करते हैं, पहले आधा पचाते हैं, फिर उसको वापस लाते हैं और फिर उसको पूरा चबाते रहते हैं। तो ये रोमनथी होते हैं, ये रोमिनेंट्स होते हैं। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। देखिए अगर आपको CTET science paper two के लिए बाइलिंगुअल नोट्स चाहिए, सारे प्रीवियस ईयर विद आंसर्स चाहिए, तो आपको सिंपल वन ट्वेंटी रुपीज़ की पेमेंट करनी है। ये दोनों UPI id हैं और इसी के रिगार्डिंग आप मेरे को मेरी मेल आईडी या Whatsapp पर मैसेज कर सकते हैं। जैसी पेमेंट होगी तुरंत आपको नोट्स जो है पीडीएफ की फॉर्म में आपको Whatsapp पर मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमसे पूछ रहा है जो न्यूक्लियस के पार्ट हैं वो हमें बताने हैं, कोशिका के केंद्रक के कौन-कौन से भाग होते हैं। तो देखिए कोशिका जो होती है उसमें केंद्रक होता है सेंटर में, और उसके अंदर कौन-कौन से भाग होते हैं, उसमें क्रोमोसोम्स भी होते हैं, बिल्कुल क्रोमोसोम के अंदर जीन भी होते हैं, और उसमें सेंटर में मैंने बताया न्यूक्लियोल्स भी होता है। राइबोसोम जो होते हैं, ये जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है बाहर, आंतःप्रदापी झिल्ली जिसे हम बोलते हैं, उसमें भी राइजो, राइबोसोम क्या होते हैं, वो चिपके हुए रहते हैं। तो राइबोसोम जो है वो पार्ट नहीं होगा न्यूक्लियस का, तो ए बी सी दो जो है वो मेरे यहाँ पर सही होंगे। It means option number second, देखिए डी तो ऑप्शन वाला कोई दे ही नहीं रखा, तो A B C option number second जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। क्रोमोसोम, जीन, न्यूक्लियोल्स, ये तीनों के तीनों पार्ट हैं किसके, न्यूक्लियस के। राइबोसोम का तो प्रोडक्शन होता है, ये पार्ट नहीं होता न्यूक्लियस का, राइबोसोम का तो प्रोडक्शन कर रहा था न्यूक्लियोल्स, तो इसी वजह से राइबोसोम नहीं होगा। क्रोमोसोम, जीन और न्यूक्लियोल जो है ये पार्ट हैं किसके, केंद्रक के। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा 2016 में बना, हमारा जो माउथ है उसमें जो हमारे टीथ होते हैं, दांत होते हैं, उनका अरेंजमेंट पूछ रहा है फ्रंट से बैक की तरफ। देखिए फ्रंट में चार हमारे होते हैं, मैं सिर्फ एक जॉ की बात कर रही हूँ, ऊपर वाले जबड़े की बात कर रही हूँ, फिर एक नीचे वाला जबड़ा होता है। तो ऊपर और नीचे दोनों जबड़ों में, दोनों जॉ में जो हमारे इंसीजर होते हैं सबसे पहले आते हैं, कृंतक जो होते हैं वो सबसे पहले आते हैं, और ये कितने होते हैं, ये आठ होते हैं, आगे वाले चार दांत ऊपर के, चार दांत नीचे के। उसके बाद क्या होता है, सबसे पहले इंसीजर हो गए, उसके बाद जो नुकीले वाले दांत होते हैं ऊपर की तरफ दो और नीचे की तरफ दो, तो ये हमारे कितने हो गए, चार हो गए। तो इंसीजर हमारे, इंसीजर हो गए हमारे, कृंतक जो हो गए वो हमारे हो गए आठ, लेकिन जो कैनाइन है, जो रदनक हैं, वो हमारे कितने होते हैं, चार होते हैं, याद रखेंगे। उसके बाद आपके पीछे और पीछे की तरफ जाएंगे तो प्री मोलर आ जाएंगे। तो ये जो प्री मोलर होते हैं ये भी कितने होते हैं, ये भी हमारे आठ ही होते हैं। तो आपको कॉम्बिनेशन याद रखना होगा। सबसे पहले क्या आते हैं हमारे, इंसीजर आते हैं, कृंतक आते हैं, वो कितने हो गए, आठ हो गए, एट हो गए। फिर हमारे कैनाइन आते हैं नोकीले वाले, वो हमारे कितने हो गए, फोर हो गए। फिर से हमारा एट आ जाएगा। प्री मोलर आते हैं, अग्र चवर्णक आते हैं, वो हमारे फिर से एट होते हैं। उसके बाद लास्ट में हमारे चवर्णक होते हैं, मोलर होते हैं, eight plus four that is twelve, तो वो हमारे ट्वेल्व होते हैं। तो ये सीक्वेंस आप याद रख सकते हैं, एट फोर एट ट्वेल्व। तो ये मिलकर क्या बन जाते हैं हमारे बत्तीस पेयर, बत्तीस जो है दांत बन जाते हैं, जो एक एडल्ट में देखने को मिलते हैं। और बच्चों में जो है बीस दांत, जब जो दूध के दांत पूछता है तो वो याद रखेंगे वो बीस के जो हैं वो वहाँ पर हमारे दूध के दांत होते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो यहाँ पर सही ऑर्डर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो 2016 में बना, in plant and trees water goes up high due to the suck and pull. ये जो सकन पुल है, जैसे आपने देखा होगा स्ट्रॉ से आप क्या करते हैं, जूस पीते हैं, तो वो भी सकन पुल ही होता है, चूषण कर्षण ही बोलते हैं, खिंचाव के कारण पहुंचता है। तो पादपों और वृक्षों में जो पानी है वो पत्तियों तक ऊपर जाता है, तो वो किसकी वजह से जाता है, वो सकन पुल की वजह से, चूषण कर्षण की वजह से जाता है। तो which of the following phenomena cause this suck and pull. तो ये जो चूषण कर्षण हो रहा है किस परिघटना के कारण होता है, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम ट्रांसपीरेशन बोलते हैं, बाष्पोत्सर्जन बोलते हैं। और इसी में क्या होता है, पानी जो है वो ऊपर की तरफ जो है पत्तियों में सब तक पहुंच, सकन पुल के माध्यम से ऊपर पहुंच जाता है, और फिर बाद में पत्तियों से जो रंध हैं, स्टोमेटा हैं, उनके उससे बाहर जो है वहाँ पर वो निकल जाता है। क्योंकि प्लांट को जो पानी चाहिए होता है फोटोसिंथेसिस में बहुत ही माइनर सा पानी चाहिए होता है, बाकी सारा पानी क्या होता है प्लांट से बाहर निकल जाता है ट्रांसपिरेशन वाष्पोत्सर्जन के माध्यम से। तो ऑप्शन नंबर सेकंड मेरा आंसर यहाँ पर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 2016 में भी बना और 31 दिसंबर 2021 में भी बना। करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन फोटोसिंथेसिस के बारे में बताने हैं। Plant can survive for some time even without photosynthesis, बिल्कुल सही है। पौधे जो होते हैं वो प्रकाश संश्लेषण के बिना कुछ समय जीवित रह सकते हैं। क्यों? क्योंकि रात में थोड़ी फोटोसिंथेसिस होता है, प्रकाश संश्लेषण तो दिन में हो रहा है, रात में वो हो नहीं रहा, तो पौधे प्रकाश संश्लेषण के बिना रह पा रहे हैं ना, तो यही बात तो कह रहा है, तो ये बात सही है।
Plant can survive for some time even without respiration. जैसे हम श्वसन के बिना नहीं रह सकते, ऐसे पौधे भी श्वसन के बिना नहीं रह सकते। और ये कह सकता है, कह रहा है कि रह सकते हैं। जैसे हम 24 घंटे रेस्पिरेशन करते हैं, सेम ऐसे ही पौधे भी 24 घंटे प्रकाश संश्लेषण नहीं करते, लेकिन रेस्पिरेशन जो है, जो आपका क्या है, श्वसन है, वो 24 घंटे करते हैं, तो उसके बिना वो नहीं रह सकते। और ये कह रहा है रह सकते हैं, तो ये हो गया गलत। Photosynthesis and respiration both are essential for the survival of plant, ये बात बिल्कुल सही है। ये दोनों ही एक श्वसन में और एक खाना बनाने में मदद कर रहा है, दोनों ही आवश्यक तत्व हैं किसके, पौधे को जीवित रखने में। तो सी भी सही हो गया, ए सही, सी सही, बी मेरा पूरी तरह से गलत है, और बी गलत है तो ये तीन ऑप्शन हुए बाहर, फोर्थ ऑप्शन ही हुआ मेरा सही, ए सी और डी। दिन के समय प्रकाश संश्लेषण और श्वसन पौधों में होने वाली संक्षीण एक ही समय पर होने वाली प्रक्रियाएं, बिल्कुल रेस्पिरेशन तो 24 घंटे हो रहा है, तो फोटोसिंथेसिस केवल दिन के समय हो रहा है, तो दिन के समय दोनों हो रहे हैं, फोटोसिंथेसिस भी हो रहा है, रेस्पिरेशन भी हो रहा है, और दोनों साइमल्टेनियस प्रोसेस हैं ड्यूरिंग द डे टाइम, ये बिल्कुल सही है। लेकिन रात के समय फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा, उस समय क्या हो रहा है, रेस्पिरेशन हो रहा है, रेस्पिरेशन वो तब भी कर रहे हैं। तो ए बी सी डी में बी गलत है, बाकी सारे सही हैं, तो ऑप्शन फोर मेरा यहाँ पर आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty five, all the following are single cell except, सभी यहाँ पर एक कोश के हैं, सिंगल सेल हैं, सिवाय किसके वो हमें बताना है। तो देखिए जो हैन का अंडा होता है, मुर्गी का अंडा होता है, चाहे ऑस्ट्रिच का अंडा हो गया, तो याद रखेंगे जो अंडा होता है, जो एग होता है, वो सिंगल सेल ही होता है। ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। सेम ऐसी जो जाइगोट होता है, जो हमने रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर पढ़ा था, मेल और फीमेल के फ्यूजन फर्टिलाइजेशन होता है, फिर जाइगोट बनता है, युग्मनज बनता है। तो जो जाइगोट होता है वो भी सिंगल सेल होता है, और वो फ्लोपाइन ट्यूब से महिलाओं की होते हुए महिलाओं के यूट्रस में आता है, गर्भाशय में आता है, वहाँ पर आकर वो एम्ब्रियो भ्रूण बन जाता है, तब वो मल्टी सेलुलर हो जाता है। तो यहाँ पर सिंगल सेल कौन सा नहीं है, तो वो एम्ब्रियो ही हो जाएगा, भ्रूण ही हो जाएगा। बाकी अमीबा और पैरामीशियम दोनों के दोनों किसकी कैटेगरी में आते हैं, यूक्रियोटिक ऑर्गेनिज्म की कैटेगरी में आते हैं। यूक्रियोटिक में मैंने आपको बताया वो सिंगल भी हो सकते हैं, मल्टी सेलुलर भी हो सकते हैं। तो अमीबा और पैरामीशियम उदाहरण है किसका, सिंगल सेलुलर का, यूनिसेलुलर का। तो पैरामीशियम भी यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिंगल सेल हो जाएगा, इसकी जगह अमीबा भी होता वो भी सिंगल सेल हो जाता। अमीबा जो होता है वो मूव करता है with the help of pseudopodia, जो फॉल्स फीट थे उसके, जो हमने पीछे देखा था एक क्वेश्चन, तो वो उसके मूवमेंट में मदद करता है। तो अमीबा किसकी मदद से, किसकी मदद से मूव करता है, सूडोपोडिया, जो फॉल्स फीट होती हैं। पैरामीशियम का भी आपको याद रखना, ये मूव करता है with the help of cilia. तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आपका सेल चैप्टर से क्वेश्चन है, 2018 में बना। माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध जैसे एटीपी से है, जो आपका क्या करता है, एटीपी एटीपी की फॉर्म में जो एनर्जी स्टोर होती है, power house of the cell कहलाता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध एटीपी से है। तो राइबोसोम का संबंध किससे है? राइबोसोम क्या करता है? प्रोटीन का सिंथेसाइज करता है, तो उसका संबंध है प्रोटीन से। ऑप्शन नंबर बी मेरा यहाँ पर आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें देखिए मैचिंग करनी है। यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑर्गन ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम और उनके क्या क्या फंक्शन है उनसे हमें मैच करना है स्तंभ सेकंड से। लीवर क्या है आपको पता है, जो ये हमारा यकृत है, लीवर होता है, ये हमारा लार्जेस्ट ग्लैंड होता है, सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। तो ए का मिलान फोर्थ से होगा, जो कि हमें फर्स्ट ऑप्शन में ही देखने को मिल रहा है। ये जो हमारा स्टमक होता है, जो हमारा आमाशय है, जो हमारा पेट होता है, यहाँ पर हमारा जो प्रोटीन का डाइजेशन है वो शुरू हो जाता है, जहाँ प्रोटीन का पा, पाचन जो है वो आरंभ हो जाता है। ये जो गैल ब्लैडर होता है, पित्ताशय क्या करता है, ये क्या करता है, बाइल जूस को स्टोर करता है, जहाँ पित्त रस जो है वो संचरित होता है। उसके बाद पैनक्रियाज जो होता है, जो अग्नाशय होता है, ये भी क्या करता है, कुछ डाइजेस्टिव जूसेस रिलीज करता है, जो कहाँ जाते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाते हैं, जो कि फर्दर डाइजेशन में मदद करते हैं। तो याद रखेंगे जो कुछ जूसेज हैं वो लीवर से भी आ रहे हैं और कुछ जूसेज जो हैं पैनक्रियाज से भी जाते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में, जहाँ पर कंप्लीट डाइजेशन होता है। तो फोर्थ का मिलान थर्ड से, तो फर्स्ट ऑप्शन मेरा यहाँ पर आंसर हो गया। Next question twenty eight question, यहाँ पर हमें सेल जो कोशिका है उसके विषय में सही बात यहाँ पर बतानी है। देखिए सबसे छोटा हमारी बॉडी का स्ट्रक्चर होता है सेल, कोशिका। जैसे घर का सबसे छोटा स्ट्रक्चर ईंट होती है, ब्रिक होती है, सेम ऐसे हमारी बॉडी का सबसे छोटा स्ट्रक्चर होता है सेल। ट्रिलियंस ऑफ सेल हमारी बॉडी में पाए जाते हैं और जब सिमिलर टाइप ऑफ सेल एक साथ आ जाते हैं तो वो मिलकर क्या बनाते हैं, वो हमारा बनाते हैं टिश्यू, ऊतक जो है वहाँ पर वो बनाते हैं, याद रखेंगे। तो सिमिलर टाइप ऑफ सेल जो है जब एक साथ आते हैं तो वो टिश्यू बनाते हैं। तो बहुत सारे ऐसे सिमिलर टाइप ऑफ सेल क्या होंगे, एक साथ आ जाएंगे, ये सब मिलकर क्या बनाते हैं, ये सब मिलकर आपका एक ऑर्गन जो है वो वहाँ पर बनाएंगे। ठीक है, तो ये आपको ऐसे भी याद रखना होगा। तो cell of a tissue have similar structure, बिल्कुल जो टिश्यू ऊतक के अंदर सभी सेल कोशिकाएं होती हैं वो समान होती हैं, ये बात सही है बिल्कुल। तो यहाँ पर सही पूछ रहा था तो पहला स्टेटमेंट सही हो गया। बाकी ऑल सेल हैव न्यूक्लियस, देखिए ये गलत है, सभी कोशिकाओं में केंद्रक नहीं होता। अभी हमने देखा था जो कुछ सेल होते हैं जैसे बैक्टीरिया हो गया, वहाँ पर एल्गी हो गया, तो उनमें क्या है, न्यूक्लियस नहीं है, तो ये बात भी गलत है। सारे सेल राउंड शेप के होते हैं। जब हम सेल चैप्टर पढ़ते हैं तो हमने देखा होता है कुछ सेल जो होते हैं वो ब्रांच्ड होते हैं, जो आपके नर्व सेल होते हैं, कुछ जो मसल सेल्स होते हैं वो स्पिंडल होते हैं, चपटे होते हैं। तो यहाँ पर हम ये नहीं कह सकते सारे सेल जो हैं वो राउंड होते हैं, कुछ डिस्क की फॉर्म में होते हैं, जो आरबीसी होते हैं वो डिस्क की फॉर्म में होते हैं। तो और जो वाइट ब्लड सेल होते हैं, एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि हमारी बॉडी में ऐसे कौन से सेल हैं जिनकी कोई जो अपनी शेप बदलते रहते हैं, तो वो वाइट ब्लड सेल होते हैं। श्वेत रक्त कोशिकाएं जो होती हैं हमारे ब्लड के अंदर क्या, जो हमारे अंदर होती हैं सॉरी, वो क्या करती हैं, वो अपनी शेप जो है वो चेंज करती रहती हैं। तो ये नहीं कह सकते सारे सेल राउंड शेप के होते हैं, दोनों ही बात यहाँ पर गलत हो गई। Size of cell is same in well organised organism, ये बात भी गलत है। किसी भली भांति व्यवस्थित जीव में कोशिकाओं का आकार समान होता है। देखिए सबका साइज एक साथ थोड़ी होता है, कुछ का साइज छोटा भी हो सकता है, कुछ बड़ी बड़ी कोशिकाएं भी होती हैं। तो हम ये नहीं कह सकते एक ऑर्गेनिज्म के अंदर सभी जो सेल है उनका साइज समान होता है, ये बात भी गलत है। बी सी डी गलत, ए सही, तो ऑप्शन ए मेरा आंसर हो गया। Next question 29, which of the following organism can prepare their own food by photosynthesis? निम्नलिखित जीवों में से कौन प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन बना सकता है? हम पढ़ते हैं अभी क्या पढ़ते आ रहे हैं, शैवाल, एल्गी, ये फोटोसिंथेसिस करता है और अपना भोजन खुद बनाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। ठीक है, राइजोबियम क्या होता है, बैक्टीरिया होता है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में भी आता है। फंगाई के उदाहरण आप याद रख सकते हैं, ईस्ट जो होता है, मशरूम जो होता है, ये सब किसमें आते हैं, फंगाई की कैटेगरी में आते हैं और ये सेप्रोफाइट्स होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी क्वेश्चन जो 2019 में बना, why is a plant that does not have chlorophyll, what could Y be? Y एक ऐसा पौधा है जिसमें क्लोरोफिल जो हरित लवक है वो नहीं होता, ये क्या हो सकता है, ये कॉस्कुटा ही होता है। ये अमरबेल ही होती है जो पैरासाइट की कैटेगरी में आती है, इसमें फोटोसिंथेसिस, ये कुछ ऐसी बेलें होती हैं जो फोटोसिंथेसिस नहीं करती और ये प्लांट एक होस्ट बॉडी पे ऊपर क्या होती हैं, डिपेंडेंट होती हैं, दूसरे पौधों पर डिपेंडेंट होती हैं। उसके अलावा देखिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल देखिए, एल्गी जो हो गया वो तो ऑटोट्रॉफ की कैटेगरी में आ जाएगा। सेम ऐसी फिर पिचर प्लांट जो घटपर्णी होता है, ये इंसेक्टिवोरस प्लांट होते हैं। कौन से होते हैं, इंसेक्टिवोरस प्लांट, जो इंसेक्ट को खाते हैं, जो कीड़े मकोड़ों को खाते हैं, और कभी-कभी इनको कार्निवोरस, देखिए एक होते हैं हर्बीवोरस जो शाकाहारी होते हैं, एक होते हैं मांसाहारी जो कार्निवोरस होते हैं। तो ये जो पिचर प्लांट होते हैं ये कार्निवोरस की कैटेगरी में आते हैं। इसके कुछ उदाहरण हैं जो आपको याद रखने होंगे, Venus fly trap, pitcher plant, cobra lily, Drosera, ये सारे के सारे एग्जाम्पल हैं किसके, इंसेक्टिवोरस प्लांट के। और हम इन्हें क्या बोलते हैं, इन्हें हम कार्निवोरस भी, शाकाहारी प्लांट जो है, पादप जो है वो भी बोलते हैं। इनके एग्जाम्पल याद रखने होंगे इंसेक्टिवोरस के, Venus fly trap, pitcher plant याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। वीनस फ्लाई ट्रैप पूछे, पिचर प्लांट पूछे, कोबरा लिली पूछे, ड्रोसेरा पूछे, बस ये चारों एग्जाम्पल ही आप याद रखेंगे कि एनसीईआरटी में इतने का ही जिक्र है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो आंसर है फिलहाल वो तो ऑप्शन नंबर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और ये लास्ट क्वेश्चन है ऑफलाइन पेपर का। इसके बाद हम ऑनलाइन वाले पेपरों के देखेंगे जो 2021, 22 और 22-23 में थे। तो ऑफलाइन में इस तरह के क्वेश्चन बने और इनमें से कोई क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है और ऑफलाइन पेपर में ही बायोलॉजी से इन चैप्टरों से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बने, तो हो सकता है इस बार भी आपको अच्छे खासे क्वेश्चन इन तीनों चैप्टरों से देखने को मिले। Which of the following statement is correct, कौन सा कथन सही है? लार्ज इंटेस्टाइन इज वाइडर, बिल्कुल जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है, जो वृद्धांत होती है, वो क्षुद्रांत की अपेक्षा चौड़ी तथा छोटी होती है। बिल्कुल सही बात है कि जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है वो चौड़ी होती है लेकिन छोटी होती है किससे, स्मॉल इंटेस्टाइन से। तो ये बात तो बिल्कुल सही है और सही कथन नहीं पूछ रहा था, तो ऑप्शन वन ही मेरा सही है। बाकी absorption of digestion, digested food take place in large intestine, मैंने बताया था सारा अब्जॉर्प्शन और एसिमिलेशन कहाँ हो रहा था, स्मॉल इंटेस्टाइन में हो रहा था, जहाँ विली होती हैं, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होती हैं।
ये गलत। एसिमुलेशन लार्ज इंटेस्टाइन में होता है, नहीं, ये भी स्मॉल इंटेस्टाइन में ही होता है, स्वांगीकरण जो होता है, सप्लाई जो होती है ब्लड के माध्यम से। लार्ज इंटेस्टाइन में विली होती है, नहीं, ये तो स्मॉल इंटेस्टाइन में होती है विली जो होती है। तो इस वजह से सेकंड थर्ड फोर्थ गलत है, फर्स्ट ऑप्शन ही मेरा यहाँ पर सही हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 32 जो 20 दिसंबर 2021 में बना और ये अब हमारे ऑनलाइन वाले पेपर हैं। द फॉलोइंग टेबल, यहाँ पर एक टेबल दी है जिसमें प्रेजेंस और absence of certain cell organelle in three cell A B C. तो ए बी सी यहाँ पर क्या है ये हमको बताने हैं, मतलब या तो ये प्लांट Cell है या एनिमल Cell है, आप ऑप्शन से देख सकते हैं, या तो ये पादप कोशिका है या ये आपकी जंतु कोशिका है, ये हमें पहचानना है। और जो Cell के अंदर कुछ पार्ट्स पाए, कंपोनेंट्स पाए जाते हैं, जैसे साइटोप्लाज्म हो गया, कोशिका द्रव, न्यूक्लियस हो गया, केंद्रक हो गया, Cell वॉल हो गई, आपकी कोशिका भित्ति हो गई, Cell मेम्ब्रेन हो गई, कोशिका झिल्ली हो गई और आपका क्लोरोप्लास्ट हो गया। ये सारे कंपोनेंट Cell के अंदर पाए जाते हैं और इन्हीं के बेसिस पर हमें बताना है ये यहाँ पर प्लांट Cell की बात हो रही है या एनिमल Cell की बात हो रही है। देखिए ए जो है ये यहाँ पर क्या है, ऑप्शन देखेंगे प्लांट Cell है या एनिमल Cell है। तो अब आपको पता होगा जो एनिमल Cell होता है उसमें हम देखते हैं Cell वॉल और क्लोरोप्लास्ट नहीं होता। हमारी बॉडी का Cell कैसा है, एनिमल Cell है, जंतु कोशिका है और हमारे अंदर कोशिका भित्ति और क्लोरोप्लास्ट, Cell वॉल और ये नहीं होते। तो सीधी सी बात है एनिमल Cell की बात यहाँ पर नहीं हो रही। तो ए जिसके अंदर ये सारे पार्ट ऑफ Cell मिलेंगे वो यहाँ पर किसकी बात कर रहा है, ये ए है यहाँ पर प्लांट Cell. और अगर ये ए प्लांट Cell है तभी इन सब पर टिक लगा हुआ है कि ये सारे कंपोनेंट इसके अंदर हैं। अब बी के केस में बात करें, देखिए Cell वॉल नहीं है और क्लोरोप्लास्ट नहीं है, तो सीधा सीधा दिख रहा है जब ये दोनों नहीं है तो इट मीन्स वहां पर बात हो रही है किसकी, एनिमल Cell की। तो पहले आएगा प्लांट Cell, ये था प्लांट Cell और बी है मेरा एनिमल Cell, और एनिमल Cell के अंदर क्लोरोप्लास्ट होता है तो इसलिए उस पर टिक था, Cell वॉल नहीं होती तो इसलिए उस पर रॉन्ग था, क्लोरोप्लास्ट नहीं होती तो उस पर रॉन्ग था। अब सी को पहचानना होगा क्योंकि फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन में भी कंफ्यूजन बना हुआ है। अब अगर यहाँ पर देखें, सी में देखें तो यहाँ पर Cell वॉल दे रखा है, Cell वॉल पर टिक है, तो अब हमें ये बात क्लियरली पता है कि जो जंतु कोशिका एनिमल Cell होते हैं उनमें Cell वॉल नहीं होती, तो ये एनिमल Cell नहीं है, इट मीन्स ये प्लांट Cell ही है। क्लोरोप्लास्ट नहीं है, इट मीन्स बैक्टीरिया हो सकता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन ही यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। ए भी प्लांट Cell है उसमें ये सब होंगे, सी भी प्लांट Cell ही है, लेकिन बी जो है मेरा यहाँ पर एनिमल Cell है, तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए जो इक्कीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में बना, कौन सा एनवायरमेंटल फैक्टर है जो इम्पैक्ट करता है किसको, रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन को सबसे ज़्यादा फर्क करता है, पर्यावरणीय कार, कारक जो वाष्पोत्सर्जन की दर को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है, तो वो यहाँ पर हो जाएगा रिलेटिव ह्यूमिडिटी, अपेक्षित आर्द्रता। देखिए इस टाइम जो अब ये टाइम चल रहा है इस टाइम ह्यूमिडिटी बहुत है, आप जब अपने टेम्परेचर देखते होंगे फ़ोन में तो ह्यूमिडिटी लिखा आता है 98 कभी कभी तो हंड्रेड परसेंट होता है, इट मीन्स बारिश वहाँ पर हो रही है। तो जब ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है तो पौधों में आपको पता है सकनपुल कम होगा, ट्रांसपिरेशन घट जाएगा और पानी बाहर मुश्किल से निकलेगा। तो ह्यूमिडिटी, जैसे आपने देखा होगा ह्यूमिडिटी जब होती है तो पसीना नहीं सूखता, तो वही चीज़ है यहाँ पर। ट्रांसपिरेशन का जो रेट है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होगा किससे, रिलेटिव ह्यूमिडिटी से। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर जो 21 दिसंबर 2021 में बना। यहाँ पर देखिए ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन में पूछ रहा है कौन से कथन सही नहीं है। तो यहाँ पर जो रॉन्ग है, जो रॉन्ग स्टेटमेंट है वो हमें यहाँ पर बतानी है। The number of cell in elephant is more than the number of cell in monkey, ये बात तो बिल्कुल सही है। किसी हाथी की कोशिकाओं की संख्या बंदर की कोशिकाओं की संख्या की तुलना में अधिक है, क्योंकि हाथी बड़ा है तो उसमें सेल्स जो है वो ज़्यादा होंगे एज कंपेयर टू बंदर। तो ये बात यहाँ पर बिल्कुल सही है। तो नंबर पर डिफरेंस आ सकता है लेकिन साइज और शेप में अंतर नहीं आता। देखिए अगर मैं ये कहूँ जो नर्व सेल हैं वो मंकी में भी उतने ही साइज़ के होंगे और एलिफेंट में भी उतने ही साइज़ के होंगे, ये बात याद रखनी होगी आपको। नंबर ऑफ सेल्स डिफरेंस हो सकते हैं, अगर लार्जर ऑर्गेनिज्म है तो नंबर ऑफ सेल वहाँ ज़्यादा होंगे, कोशिकाओं की जो संख्या है, जो नंबर है वो वहाँ पर ज़्यादा हो सकती है, लेकिन शेप और साइज़ में फ़र्क नहीं आता। साइज़ जो है, अगर मैं ये कहूँ जो रेड ब्लड सेल है उनका डिस्क शेप में है तो वो जो साइज़ जितना होगा एलिफेंट में वो उतना मंकी में भी हो सकता है। और ये कह रहा है कि एलिफेंट बड़ा है तो वहाँ पर साइज ऑफ सेल ज़्यादा है, नहीं, ये बात गलत है। सेम ऐसे ही शेप। अब देखिए जो डिस्क, जो आपके क्या कहते हैं रेड ब्लड सेल होते हैं वो डिस्क फॉर्म में होते हैं, नर्व सेल जो होते हैं लॉन्ग और ब्रांच होते हैं, जो मसल सेल्स होते हैं वो स्पिंडल होते हैं, स्किन सेल जो होते हैं वो फ्लैट होते हैं। तो इनकी जो शेप एलिफेंट में सेम वैसी ही शेप मंकी में होगी, और ये कह रहा है वो डिफरेंट होती है, तो ये बात भी यहाँ पर गलत है। तो बी और सी यहाँ पर गलत है, ए सही है, इट मीन्स थर्ड ऑप्शन मेरा आंसर होगा, क्योंकि हमसे पूछा था क्या गलत है, तो बी और सी गलत है। आपको अब ये बात माइंड में रखनी होगी, साइज और शेप जो है वो दोनों ऑर्गेनिज्म में सेम हो सकती है, लेकिन नंबर वेरी कर सकता है, जितना बड़ा ऑर्गेनिज्म वहाँ पर नंबर ऑफ सेल उतने ही ज़्यादा हो सकते हैं। तो थर्ड ऑप्शन जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर हमसे function of transpiration in plant, जो वाष्पोत्सर्जन का फंक्शन होता है पौधों में, उसकी सही व्याख्यान, सही यहाँ पर जो ऑप्शन है वो बताने हैं। It help in cooling the plant, तभी आपने देखा होगा पौधों के आसपास ठंडक होती है क्योंकि वहाँ पर ट्रांसपिरेशन वाष्पोत्सर्जन चलता रहता है, पानी बाहर निकलता रहता है, जिससे क्या होता है ठंडक बनी रहती है। तो ये बात हो गई सही। It help in absorption and distribution and of water and mineral to leaves, बिल्कुल ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं, मिनरल्स हैं, वाटर और मिनरल्स को हमें लीव्स तक पहुँचाना है, तो पानी के माध्यम से क्या होते हैं वो मिनरल्स पहुँच जाते हैं। तो ये मतलब पानी के माध्यम से तो ऐसा होता है, लेकिन ये प्रक्रिया क्या कहलाती है, ये ट्रांसपिरेशन कहलाती है। तो बिल्कुल ये एब्जॉर्प्शन और distribution of water and minerals to the leaves में जो है मदद करता है कौन, आपका वाष्पोत्सर्जन। और ये जो वाटर और मिनरल्स जो पहुंचाने का काम करते हैं ये कौन से टिश्यू करते हैं, ये हमारे जाइलम टिश्यू करते हैं। जब भी हम जब हम ट्रांसपोर्टेशन पढ़ेंगे वहाँ पर भी हम ये देखेंगे। तो जो हमारे प्लांट जो होते हैं उनमें दो तरह के टिश्यू होंगे, वस्कुलर टिश्यू, एक होता है जाइलम जो जल का संवहन करते हैं, जल और मिनरल्स का संवहन करते हैं, एक होते हैं फ्लेम जो फूड, जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनका संवहन करते हैं। तो जब जल का संवहन होगा तो वो जाइलम टिश्यू होता है और उसमें ट्रांसपिरेशन, वाटर जा रहा है तो ट्रांसपिरेशन होगा, तो ट्रांसपिरेशन जो वाष्पोत्सर्जन है वहाँ भी मदद करता है। They help in the exchange of gases. बिल्कुल देखिए स्टोमाटा जो हमारी लीव्स होती हैं उनमें होते हैं स्टोमेटा रंध्र, छिद्र होते हैं, वहाँ गार्ड सेल भी होते हैं। तो ये छिद्र क्या करते हैं, ये यहाँ से पानी जो है बाहर निकलता है। ट्रांसपिरेशन के समय क्या होता है, गैसेस का एक्सचेंज भी होता है। तो ये जो ट्रांसपिरेशन होता है ये exchange of gases with environment में भी हेल्प करता है। तो ए बी सी तीनों के तीनों यहाँ पर सही होंगे। इट मीन्स ऑप्शन फोर मेरा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 जो 23 दिसंबर 2021 में बना। यहाँ पर देखिए कुछ हमें सेल दे रखे हैं, जैसे नर्व सेल हो गया, तंत्रिका कोशिका, रेड ब्लड सेल हो गया, वाइट ब्लड सेल, श्वेत रक्त कोशिका हो गई, मसल सेल्स, पेशी है, स्किन सेल। तो इनकी जो शेप होती है उनसे हमें इनका जो आकार है उनसे हमें इनका मिलान करना है। देखिए जो नर्व सेल्स होती हैं आपको पता है वो लॉन्ग और ब्रांच होते हैं, लंबे होते हैं, इसे हम एक्सॉन बोलते हैं और कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है। ये हमारा कैसा सेल होता है, नर्व सेल होता है। तो ये लॉन्ग होते हैं और ये ब्रांच्ड होती हैं। तो यहाँ पर ए का मिलान फोर्थ से हो जाएगा, जो कि हमें, सॉरी ए का मिलान ये फोर्थ लिख रखा है, ये फिफ्थ होगा। ए का मिलान फिफ्थ से होगा जो फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन में दे रखा है। रेड ब्लड सेल्स का जो स्ट्रक्चर होता है वो डिस्क शेप का होता है। याद रखेंगे कैसी शेप का होता है, इस तरह से डिस्क शेप का जो स्ट्रक्चर है वो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। तो रेड ब्लड सेल हो जाएंगे डिस्क शेप के, तो बी का मिलान होगा। और देखिए जो इनकी शेप होती है ना वो इनके अलग अलग फंक्शन में जो है बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, उसी हिसाब से इनकी शेप होती है जैसा ये फंक्शन करते हैं। तो फंक्शन के हिसाब से इनकी शेप होती है, ये बात भी आपको याद रखनी होगी। तो बी का मिलान सेकंड से होगा, जो फर्स्ट ऑप्शन में तो है नहीं, तो सेकंड ऑप्शन ही मेरा आंसर हो जाएगा। वाइट ब्लड सेल्स मैंने पीछे भी बताया था, जो ये श्वेत रक्त कोशिकाएं होती हैं ये अपनी शेप जो है वो चेंज करती रहती हैं। तो ये सी का मिलान यहाँ पर हो गया आपका किससे, फोर्थ से हो गया। मसल सेल्स कैसे होते हैं, ये आपके लॉन्ग और थिन होते हैं। स्पिंडल शेप जो होती है कुछ इस तरह की शेप यहाँ पर देखने को मिलती है। इस तरह से ये स्ट्रक्चर आप देखेंगे एनसीईआरटी में दे भी रखा है। तो ये लॉन्ग और जो मसल्स होती हैं ये लॉन्ग और थिन सेल, स्पिंडल सेल यहाँ पर हमें शेप जो है वो देखने को मिलती है। और स्किन सेल के, के जो शेप होती है वो कैसी होती है, वो फ्लैट होती है, चपटी होती है। तो यहाँ पर जो मिलान होगा वो ऑप्शन नंबर सेकंड से सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर जो पौधे हमारे मुरझा जाते हैं उसके पीछे का कारण पूछ रहा है, विल्टिंग ऑफ प्लांट की वजह से होगा। देखिए पौधे को अगर पानी ना मिले या वहाँ पर ट्रांसपिरेशन बहुत ज़्यादा हो जाए, जैसे सनलाइट की प्रेजेंस में या हवा चल रही है तो उसकी प्रेजेंस में ट्रांसपिरेशन का रेट बढ़ जाता है ना, पानी जल्दी से निकल जाता है पौधों में से। तो अगर पौधों में से बहुत ज़्यादा पानी निकल जाता है तो वहाँ पर पौधे क्या हो जाते हैं, मुरझा जाते हैं। एक्सेसिव ट्रांसपिरेशन की वजह से यहाँ पर पौधे मुरझा जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो गया, अत्यधिक वाष्पोत्सर्जन की वजह से पौधे जो हैं वो वहाँ पर मुरझा जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर हमसे यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक जीवों का सही कॉम्बिनेशन पूछ रहा है। अब मैंने ये माइंड में आपके बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया है। प्रोकैरियोटिक पुराने वाले जिनमें वेल डिफाइंड केंद्रक न्यूक्लियस नहीं होता, यूनिसेलुलर होते हैं वो सिंगल सेल होती हैं। अमी वो सॉरी मैंने एग्जांपल आपको बताए थे ब्लू ग्रीन एल्गी और बैक्टीरिया या साइनोबैक्टीरिया। फिर दूसरे वाले होते हैं यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। यूकैरियोटिक जीव वो होते हैं जो यूनिसेलुलर और मल्टी दोनों हो सकते हैं। Well defined sorry well defined nucleus जो है वहाँ देखने को मिलता है। अब इसमें यूनिसेलुलर के जो एग्जाम्पल हो जाते हैं जो कि सिंगल सेल होते हैं वो यहाँ पर हो जाते हैं अमीबा और पैरामीशियम। दोनों के दोनों किसमें आते हैं? यूक्रियोटिक ऑर्गेनिज्म में आते हैं और दोनों के दोनों ही क्या होते हैं आपके सिंगल सेल होते हैं। जबकि बैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन एल्गी ये किसका उदाहरण होते हैं? ये प्रोक्रियोटिक का उदाहरण होते हैं। तो अगर प्रोक्रियोटिक ऑर्गेनिज्म पूछ ले तो बैक्टीरिया और blue green blue green algae option में देगा तो वो वहाँ पर तब वो आंसर होगा। आंसर है यहाँ पर option number second. Next question देखते हैं। यहाँ पर पूछ रहा है which of the following process can not be considered as essential characteristics of all living organism, all living being. निम्न में से कौन सी प्रक्रिया सभी जीवधारियों का अनिवार्य अभिलक्षण नहीं माना जा सकता, ये हमें यहाँ पर बताना है। देखिए रिप्रोडक्शन सब में होता है, जनन जो है वो होगा, रेस्पिरेशन जो है वो सब करते हैं, हमने देखा है। यहाँ पर एक्सक्रीशन भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। एक्सक्रीशन कुछ ना कुछ करते हैं वो, एक्सक्रीशन वहाँ पर ज़रूर होगा, लेकिन इजेशन हो, मल त्याग ना हो, ये इंपॉर्टेंट प्रक्रिया नहीं होती। तो जैसे प्लांट वगैरह हैं वो मल नहीं त्यागते, तो इजेशन जो है वो एक इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक या असेंशियल करेक्टरिस्टिक्स में नहीं आता। सेम ऐसे ही इंजेशन जो हम लेते हैं वो भी इंजेशन और इजेशन ये दोनों ही इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स नहीं होते। बाकी याद रखेंगे एक्सक्रीशन, रेस्पिरेशन, रिप्रोडक्शन, उत्सर्जन, श्वसन, जनन, ये इंपॉर्टेंट प्रक्रियाएँ जो हैं हमारी होती हैं लिविंग बीइंग में। इजेशन और इजे, ये आई वाला और इजे, ये वाला इजेशन दोनों ही इंपॉर्टेंट प्रक्रिया में नहीं आते, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से बाहर हो गया। मल त्यागना जो है वो इंपॉर्टेंट असेंशियल करेक्टरिस्टिक्स के अंदर नहीं आता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 40 जो 28 दिसंबर 2021 में बना। Which of the following lead to an increase in the rate of transpiration. ये जो वाष्पोत्सर्जन है उसकी अगर मुझे दर वृद्धि उसमें करनी है तो क्या यहाँ पर होना चाहिए। देखिए पहले पत्ती सपोज इतने एरिया की थी, अब मैंने पत्ती का एरिया बढ़ा दिया, उसका क्षेत्रफल बढ़ा दिया, तो आपको पता है जो ट्रांसपीरेशन वाष्पोत्सर्जन होता है वो स्टोमेटा जो रंध्र होते हैं पत्तियों में उनमें से होता है, उनमें से पानी निकल जाता है बाहर। तो अगर जब एरिया बढ़ जाएगा तो स्टोमेटा बढ़ गए, ट्रांसपीरेशन का रेट भी वहाँ ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। लेकिन पेड़ की अगर मैं हाइट बढ़ा दूँ तो ट्रांसपीरेशन नहीं बढ़ेगा, क्योंकि अब ट्रांसपीरेशन हो रहा है पत्तियों में तो पानी को ऊपर जाने में टाइम लगेगा, तो ट्रांसपीरेशन का रेट वहाँ बढ़ेगा नहीं, घट जाएगा, उसकी जो दर है वहाँ पर घट जाएगी। तो ये यहाँ से हटेगा, जब बी यहाँ से हटेगा तो ये ऑप्शन, ये ऑप्शन, ये ऑप्शन बाहर, ऑप्शन नंबर सेकंड मेरा आंसर होगा ए और सी। देखिए विंड वेलोसिटी, हवा के वेग में वृद्धि कर, जैसे आपने देखा पानी बहुत तेज चलता है, वो सॉरी हवा बहुत तेज चलती है तो आपने देखा होगा पत्तों से पानी एकदम झड़ जाता है, तो वहाँ पर ट्रांसपीरेशन का जो रेट है वो बढ़ जाता है। तो ए और सी के केस में हम जो वाष्पोत्सर्जन की दर है, ट्रांसपीरेशन का जो रेट है वो बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ए और सी के देर मतलब ऑप्शन नंबर सेकंड मेरा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 41। यहाँ पर हमें मैचिंग करनी है। यहाँ पर सेल के कुछ कंपोनेंट दिए हैं, जैसे सेल मेम्ब्रेन हो गया, सेल के अंदर पाए जाते हैं ये सब।
और वो क्या क्या कहलाते हैं उनसे हमें इनका मिलान जो है, मैचिंग जो है वो करनी है। अब देखिए जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है ये एनर्जी को स्टोर करता है, ऊर्जा को स्टोर करता है in the form of ATP, तो इसीलिए हम इसे पावर हाउस, कोशिका का शक्ति स्थल जो है वो बोलते हैं। तो ए का मिलान थर्ड से होगा जो सेकंड और फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है। Store house of the cell, कोशिका का भंडारण गृह जो होता है वो रिक्तिका कहलाता है। ये वाटर और न्यूट्रिएंट्स को अपने अंदर स्टोर कर कर रखता है। तो बी का मिलान होगा फिफ्थ से, जो फोर्थ ऑप्शन में तो नहीं है, तो सेकंड ऑप्शन ही मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। इंफॉर्मेशन सेंटर, कोशिका का सूचना केंद्र जो है वो हमारा केंद्रक न्यूक्लियस कहलाता है। मास्टर जो है, आ, मास्टर, मास्टर जो कहलाता है पूरी हमारी सेल का, वो यही होता है न्यूक्लियस केंद्रक, इसलिए हम इसे इंफॉर्मेशन सेंटर भी बोलते हैं सेल का। गेट कीपर, जो हमारा सेल का बाहरी स्ट्रक्चर है उसे हम, जो जिससे वो प्रोटेक्ट है, पूरा एक स्ट्रक्चर उसका बना हुआ है, वो होती है आपकी सेल मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली। तो वो गेट कीपर है, गेट है वहाँ पर क्या आ रहा है क्या बाहर जा रहा है उसको कंट्रोल करती है। तो gate keeper of the cell होता है सेल मेम्ब्रेन। तो डी का मिलान फर्स्ट से, ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, the part of human alimentary canal where complete digestion of fat take place. ये जो फैट का पूर्ण पाचन होता है, वसा का पूर्ण पाचन होता है, ये कहाँ होता है? ये हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। और इसके पाचन में किसकी ज़रूरत होती है? जो बाइल जूस, जो बाइल जूस किसमें स्टोर होता है? गैल ब्लैडर में, पित्ताशय में स्टोर होता है, उसकी ज़रूरत पड़ती है। तो ऑप्शन सेकंड यहाँ पर आंसर होगा। यहाँ पर आकर फैट का कंप्लीट डाइजेशन होता है और सारे जो इंपॉर्टेंट डाइजेशन पूरा जो कंप्लीट है वो यहाँ पर हो जाता है। फैट जो है आपका ग्लिसरॉल में कन्वर्ट हो जाता है और जो आपका प्रोटीन है वो अमीनो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, शुगर जो है वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाती है और फिर वो एब्जॉर्प्शन होने के बाद वहाँ पर उनका एसिमिलेशन स्मॉल इंटेस्टाइन से, स्वांगीकरण भी स्मॉल इंटेस्टाइन से ही हो जाता है। तो ऑप्शन सेकेंड आंसर है। अब यहाँ पर इनकरेक्ट, जो गलत है वो हमें यहाँ पर बताने हैं। Shape of the cells are specifically related with the function. अभी मैं पीछे बता रही थी कि कोई डिस्क शेप का है, कोई लॉन्ग और ब्रांच है, कोई स्पिंडल है, कोई फ्लैट है, तो जो उनकी शेप होती है ना वो उनके फंक्शन से रिलेट करती है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बिल्कुल सही है। जो उनकी आकृति होती है वो उनके कार्यों से संबंधित होती है। अब सेल मेम्ब्रेन जो होती है ये प्लांट सेल में नहीं होती, तो जो पादप कोशिका होती है उनमें दोनों होती हैं, सेल मेम्ब्रेन कोशिका झिल्ली भी होती है और सेल वॉल भी होती है। तो ये बात हो गई यहाँ पर गलत, बी गलत है, ए सही है, तो ए सही है तो ये ऑप्शन तो हो गया बाहर क्योंकि हमसे गलत वाले पूछ रहा है। Cell wall is present in bacteria, important है। देखिए प्लांट सेल के अलावा सेल वॉल और कहाँ पाई जाती है ये आपको याद रखना होगा। जीवाणुओं में कोशिका भित्ति उपस्थित होती है, तो ये सेल वॉल में भी पाई जाती है। तो बी और सी मेरे यहाँ पर बिल्कुल सही है, इट मीन्स दो ही सही होने हैं, तो फोर्थ ऑप्शन ही आंसर होगा। ये जो न्यूरॉन होते हैं ये एग्जिबिट करते हैं स्पिंडल सेल, ये तो लॉन्ग और ब्रांच सेल जो है वहाँ पर जो है वहाँ पर इनमें होती है। इनकी जो आकृति होती है वो स्पिंडल नहीं होती, तकली जैसी नहीं होती, वो तो मसल सेल्स होती हैं। तो यहाँ पर आंसर है आपका जो सही है वो है बी और सी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो आपको याद रखना था कि जो सेल वॉल होती है प्लांट सेल के अलावा किसमें और होती है, बैक्टीरिया में भी देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि फंक्शन नहीं है केंद्रक का। हमसे पूछ रहा है नॉट, ये नॉट शब्द याद रखना, इससे बहुत बड़ी गलती करते हैं हम एग्जाम में। निम्न में से कौन सा कार्य केंद्रक का नहीं है ये हमको बताना है।
देखिए, ये जो शेप और रिजिडिटी होता है Cell को, ये कौन देता है? ये तो Cell मेम्ब्रेन देती है। कोशिका झिल्ली जो बाहरी स्ट्रक्चर होता है, यही हमारी जो Cell कोशिका है उसको शेप, उसको आकृति और उसकी जो रिजिडिटी है उसको सुदृढ़ता जो है उसको प्रदान करती है। तो Cell मेम्ब्रेन का ये कार्य होता है, ना कि न्यूक्लियस का। तो यही इसका फंक्शन नहीं होगा। ऑप्शन नंबर वन ही मेरा यहाँ पर आंसर होगा। बाकी जो न्यूक्लियस होता है ये क्या करता है, तो transfer trend from parent to offspring in the form of gene, बिल्कुल क्योंकि इसके अंदर क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम के अंदर जीन है, तो ये उसका फंक्शन होता है। ये control centre of all activities of the cell, अभी मैं बताया थी ना कि मास्टर होता है, ये नियंत्रक केंद्र की तरह कोशिका के क्रियाकलापों को नियंत्रित करता है, कंट्रोल करता है, कंट्रोल सेंटर हम इसको बोलते हैं, तो ये बात भी सही है। ये मूवमेंट अलाउ करता है। अब देखिए यहाँ पर ये आपकी Cell है, Cell के अंदर न्यूक्लियस है और बीच में क्या भरा हुआ है, साइटोप्लाज्म, जो हमारा कोशिकीय द्रव होता है। तो ये अलाउ करता है movement of all the material between the cytoplasm and inside the nucleus. Nucleus के अंदर और साइटोप्लाज्म के बाहर बाहर जो मूवमेंट होनी है उसको कंट्रोल ये करता है। तो फोर्थ बी सही है, फर्स्ट ऑप्शन ही हो गया यहाँ पर गलत। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर हमें बताना है कौन से स्टेटमेंट सही हैं। ऑल प्रोटोजोन्स आर यूनिसेलुलर, पीछे से रटाती हुई आ रही हूँ आपको कि जितने भी प्रोटोजोन्स होते हैं, ठीक है, इस, इस वाली क्लास में नहीं, इससे पहली वाली क्लास में हमने पढ़ा था जो प्रोटोजोन्स होते हैं जिसमें आपका अमीबा और पैरामीशियम ही आते हैं, सीधी सी बात है, तो वो क्या है, वो यूनिसेलुलर ही होते हैं। तो ये बात तो यहाँ पर सही है। ऑल बैक्टीरिया आर यूनिसेलुलर, बिल्कुल बैक्टीरिया आपके प्रोकैरियोटिक में ऑर्गेनिज्म की कैटेगरी में आती हैं, तो बैक्टीरिया जो जीवाणु होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं, ये बात भी सही है। फंगाई जो होते हैं, कवक जो होते हैं, वो एक कोशिका नहीं होते, उसमें ईस्ट जो है वो आपका एक कोशिका हो सकता है, लेकिन जो अदर फंगाई है जैसे मोल्ड हो गई, याद रखेंगे M O L D mould, ये भी फंगाई की कैटेगरी में आती है, मल्टी सेलुलर होती है। तो हम ये नहीं कह सकते सारे फंगाई यूनिसेलुलर हैं, एक एक्सेप्शंस हैं, लेकिन ज़्यादातर फंगाई जो होते हैं वो मल्टी सेलुलर ही होती हैं। तो बी, ए और बी सही है, सी गलत है, it means option number second answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर देखिए असर्शन और रीजन दिया है, अभिकथन और कारण दिया है, सही ऑप्शन यहाँ पर देखना है। Stomata are usually present on the surface of leaf and succulent stem in the desert plant. देखिए मैंने आपको बताया था जो आपके रेगिस्तानी पौधे होते हैं उनमें जो रंध होती हैं, जो स्टोमेटा होते हैं, वो उनकी पत्तियों की सतह पर नहीं होते, उनके गुदेदार तने में या पत्तियों के बहुत नीचे गहराई में होते हैं, ना कि सरफेस में। तो ये तो हो गया गलत, क्योंकि स्टोमेटा जो है वो सकलेंट स्टेम ऑफ डेजर्ट वहाँ पर तो होते हैं। बहुत से बच्चे इसको देखकर सही कर देंगे इसे। देखिए जो डेजर्ट प्लांट होती हैं उनमें जो पत्तियां होती हैं वो कांटों में बदल जाती हैं ज़्यादातर, और जो आ, क्या कहते हैं स्टोमेटा होती हैं, या तो वो पत्तियां अगर हैं तो उनमें बहुत नीचे होंगे ताकि ट्रांसपिरेशन कम हो, क्योंकि वहाँ पानी तो कम है और अगर वाष्पोत्सर्जन ज़्यादा होगा तो सारा पानी निकल जाएगा। तो इसी वजह से जो स्टोमेटा रंध होते हैं वो पत्तियों के नीचे होते हैं, सरफेस पर नहीं होते, उसकी गहराई में होती हैं, या फिर क्या होते हैं उनके गुदेदार तने जो सकलेंट उनकी स्टेम होती हैं वहाँ पर होती हैं। तो सरफेस नहीं होगा, इस वजह से क्या हो गया, असर्शन मेरा यहाँ पर गलत हो गया।
लेकिन रीजन देखते हैं, the portion of stomata in leaf affect the rate of transpiration in plant. बिल्कुल, ये जो स्टोमेटा की पोजीशन है, ये जो रंध्र है, ये कहाँ पोजीशन पर है, इससे इफेक्ट करता है क्या, जो हमारा वाष्पोत्सर्जन की दर है। तभी तो क्या होता है, उनमें ये स्टेम में होते हैं या जो लीव्स हैं, जो पत्ते हैं, उनमें बहुत गहराई में होते हैं। तो रीज़न सही है, असर्शन गलत है। इट मीन्स यहाँ पर ए, ए, क्या, क्या सही हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर फोर जो है वो यहाँ पर सही होगा। आर सही है लेकिन ए जो है वो यहाँ पर गलत है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। बिल्कुल हाँ, ऑप्शन नंबर फोर ही सही होगा क्योंकि रीजन तो सही दिया है लेकिन जो ए है वो मेरा गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी सेवन जो दस जनवरी में बना। यहाँ पर हमें मिलान करनी है, क्या बताना है, कौन कौन से सेल्स की यहाँ पर बात हो रही है। Present in the human being but lack nucleus, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये मानवों में पाया जाता है लेकिन इसमें केंद्रक नहीं होता। अगर क्वेश्चन बने हमारी बॉडी के अंदर ऐसा कौन सा सेल है, ऐसी कौन सी कोशिका है जिसमें केंद्रक नहीं होता, तो भैया याद रखेंगे जो आरबीसी होते हैं, जो आपके रेड ब्लड सेल होते हैं, उनमें क्या होता है, आपका केंद्रक नहीं होता। कौन से सेल हैं जो शेप चेंज करते रहते हैं, वो वाइट ब्लड सेल होते हैं। केंद्रक किसमें नहीं होता, रेड ब्लड सेल में नहीं होता। हैव वेरी लार्ज वैक्यूल्स, मैंने पीछे समझाया था कि रिक्तिका बहुत ज़्यादा होती हैं, किसमें, प्लांट सेल में। तो सेल ऑन अनियन पील, तो प्लांट सेल में ही आएगा। तो यहाँ पर भैया क्या हो जाएगा, इनकी जो वैक्यूल्स हैं वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा होती हैं। तो बी का मिलान किससे हो जाएगा, सेल ऑन अनियन पील, प्याज की झिल्ली की कोशिका जो कि प्लांट सेल में आ गई, ठीक है। दो ही ऑप्शन मैंने ऐड करे हैं, सीधे आंसर जो है वो इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड है, मैं सिर्फ आपको समझा रही हूँ यहाँ पर। हैज़ नो सेल वॉल, किसमें सेल वॉल नहीं होती, जो चीक सेल होते हैं उनमें कोशिका भित्ति नहीं होती, क्योंकि आपको पता है जो चीक सेल हैं ये हमारी बॉडी के अंदर आ गए, हमारी बॉडी के अंदर एनिमल सेल है हम और हमारे अंदर सेल वॉल नहीं होती, तो उसी से आपको मिलान कर लेना था। Bean shaped and occur in pair, ये बीन शेप के होते हैं और ये पेयर में होते हैं। एनसीईआरटी में दे रखा है जो गार्ड सेल होते हैं जो स्टेमेटा के पास पाए जाते हैं गार्ड सेल प्लांट के अंदर, तो ये क्या होते हैं, बीन शेप के होते हैं और ये पेयर में होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर डी का मिला, डी क्या, डी किसकी बात कर रहा है, डी यहाँ पर बात कर रहा है आपकी गार्ड सेल की। किसकी बात कर रहा है, गार्ड सेल की। Tube like with opening on both side, तो ये होते हैं आपके जाइलम सेल्स। कौन से होते हैं, ये होते हैं जाइलम सेल, दोनों ओर अनावृत नली के समान हैं। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, जाइलम सेल होते हैं, इनको याद भी कर लीजिएगा आप। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो यहाँ पर आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें देखिए हमें मिलान करना है, बताने हैं कौन से ऑटोट्रॉप्स हैं, कौन से पैरासाइट हैं, परजीवी हैं, कौन से मृतजीवी हैं। देखिए जो ऑटोट्रॉपिक होते हैं, जो स्वयंपोषी होते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं, उसमें आ जाएगा एल्गी। शैवाल हम पढ़ते आ रहे हैं, फोटोसिंथेसिस करता है, एक का मिलान थर्ड से होगा, फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन में दिख रहा है। होलोजोइक कौन से होते हैं, याद रखेंगे प्राणी संभोजी, जिन जिनमें क्या होता है सारे फंक्शन होते हैं, रेस्पिरेशन भी होगा, रिप्रोडक्शन भी होगा, तो वो हम देखते हैं अमीबा सब करता है। तो बी जो होलोजोइक होगा वो आपका अमीबा ही हो जाएगा। तो बी हमारा थर्ड सेकंड से मिलान करेगा, जो कि थर्ड ऑप्शन में तो हो नहीं रहा, फर्स्ट में हो रहा है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा।
पैरासाइट, अभी हम देखा था पीछे परजीवी का उदाहरण वहाँ पर अमर बैल, कॉस्कुटा उसका उदाहरण होती है। सेप्रोफाइट जो मृत जीवी होते हैं उसमें हम पढ़ते हैं फंगाई और मशरूम, ये क्या होती हैं, ये आपकी सेप्रोफाइट्स होती है, मृत जीवी होते हैं, सड़े गलों पर निर्भर होते हैं। तो डी का मिलान फर्स्ट से, तो ऑप्शन नंबर वन आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोटोसिंथेसिस वाला क्वेश्चन फिर आ गया, इंपॉर्टेंट है फोटोसिंथेसिस वाला क्वेश्चन। यहाँ पर हमें जो सही कथन है, करेक्ट स्टेटमेंट है वो बताने, कोई तीन स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन आप देखेंगे तो आपको पता चल रहा है। फोटोसिंथेसिस में, प्रकाश संश्लेषण में जो सौर ऊर्जा है वो केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है, बिल्कुल यहाँ पर एक केमिकल रिएक्शन होती है, six C O two plus six H two O, ये दोनों मिलकर यहाँ पर क्या देते हैं, C six H twelve O six. ये क्या है आपका कार्बोहाइड्रेट, जिसे हम क्या कहते हैं ग्लूकोज, है ना। तो यहाँ पर ये क्या करा, इसने कार्बोहाइड्रेट बनाया, तो बेसिकली और साथ में क्या निकलता है सिक्स ओ टू, है ना। तो यहाँ पर दो से मिलके ये बन गया। तो ये कैसी रिएक्शन होती है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन होती है। दो से मिलके क्या हुआ, यहाँ पर एक कंपोनेंट जो है वो बन गया। क्या बना यहाँ पर हमें शुगर जो है, जो हमें कार्बोहाइड्रेट है सॉरी, वो हमें यहाँ पर प्राप्त हो गया। और ये कार्बोहाइड्रेट बाद में प्लांट में किसकी फॉर्म में स्टोर होता है, स्टार्च, मंड की फॉर्म में पत्तियों के अंदर स्टोर हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, अब पहला बात तो यहाँ पर ए तो सही है, अब जब ए सही है तो ये ऑप्शन हो गया बाहर। In photosynthesis C O two and water is use, अभी बताया था रिएक्शन आपको मैंने दिखाई, बी भी सही है, ए और बी दोनों सही। अब यहाँ पर क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है, नहीं, सी तो गलत हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज नहीं हो रही, सी ओ टू मतलब सिक्स ओ टू जो है ऑक्सीजन वहाँ पर रिलीज हो रहा था, तो सी तो हो गया मेरा गलत, ए और बी मेरे सही थे, सी हो गया था गलत। In photosynthesis oxygen is release and carbon dioxide is consume, बिल्कुल कार्बन डाइऑक्साइड शुरू में आ रही थी और ऑक्सीजन बाद में निकल रही थी, तो ए बी डी तीन ही सही होने हैं, तो यही ऑप्शन नंबर फोर मेरा आंसर हो जाएगा। ई देखें, फोटोसिंथेसिस दिन और रात दोनों समय होता है, गलत, फोटोसिंथेसिस केवल दिन के समय होता है। इसकी जगह अगर रेस्पिरेशन लिखा होता तो रेस्पिरेशन प्लांट में दोनों टाइम होता है, दिन में भी और रात में भी, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टियथ क्वेश्चन, ये भी देखिए रिपीट करता हुआ क्वेश्चन है, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। स्मॉल इंटेस्टाइन, यहाँ पर कोई दो तीन स्टेटमेंट सही हो सकते हैं। Small intestine is highly coiled, बिल्कुल हाईली क्वाइल्ड होती है क्योंकि इसकी लेंथ बहुत ज़्यादा होती है और ये शॉर्टर होती है देन द लार्ज इंटेस्टाइन. तो ये हाईली क्वाइल्ड होती है, क्या ये शॉर्टर होती है लार्ज इंटेस्टाइन से? नहीं है, तो भैया लॉन्गर होती है। तो भैया पहला पॉइंट हो गया हमारा गलत, और करेक्ट स्टेटमेंट आपसे पूछ रहा है तो ए तो करेक्ट नहीं है। Small intestine receive, receive secretion from the liver and the pancreas, ये बात सही है। जो क्षुद्रांत होता है ये यकृत और अग्नाशय से स्राव प्राप्त करता है। ये लीवर से क्या रिसीव करता है, बाइल जूस। पेनक्रियाज से भी बहुत सारे जूसेस जो है ये रिलीज कर, रिसीव करता है, लेता है, ताकि वहाँ पर डाइजेशन ऑफ फूड कंप्लीटली हो सके। तो बी तो मेरा सही है, और जब बी सही है तो ये ऑप्शन हो गया यहाँ से बाहर।
लीवर हमारा लार्जेस्ट ग्लैंड है, बिल्कुल सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, जो पित्तरस स्रावित करती है, बिल्कुल जो सीक्रेट करती है बाइल जूस, तो सी भी सही है, बी और सी सही है, तो भैया यहाँ पर ये ऑप्शन या तो ये सही है और भाई या फिर ये सही है। अब देख लेते हैं, ए मेरा ए मेरा सही था ही नहीं, तो बी और सी सही हो गया, ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो मेरा आंसर हो जाएगा। बाकी देख लेते हैं, the pancreatic juice act on fat. देखिए फैट पर एक्ट नहीं करते पैनक्रियाटिक जूस, ठीक है, तो फैट पर जो एक्ट करता है वो तो हमारा क्या होता है, वो बाइल जूस होता है। बाइल जूस होता है वो किस पर एक्ट करता है, फैट पर एक्ट कर देता है और उनको सिंपलर सांड में बदल देता है। तो डी हमारा गलत है। अब डी भी गलत है तो बी और सी ही हमारे सही थे। It means option number second जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो गया। देखिए फिफ्टी क्वेश्चन हो गए हैं। आज का टारगेट रखते हैं कि आपको देखिए वीडियो को लाइक करना है और 500 लाइक आपको कंप्लीट कराने हैं। देखते हैं कितनी जल्दी आप जो है मैम के 500 लाइक कंप्लीट कराते हैं। देखिए मेहनत लगती है इन सब चीज़ों में, तो वीडियो को लाइक करा करें, शेयर करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। कुछ बच्चे ऐसे हैं वीडियोस रेगुलर देख रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, कुछ नहीं जाता आप लोगों का, लेकिन मैम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दिया करें, ठीक है। और फाइव लाइक का टारगेट आपको पूरा कराना है। फिफ्टी वन क्वेश्चन देखते हैं, इक्कीस जनवरी में बना। X is a plant which is an autotroph as well as heterotroph. तो यहाँ पर जो अपना खाना खुद भी बना रहा है और दूसरे पर निर्भर भी हो रहा है, तो वो होते हैं आपके insectivorous. Pitcher plant, Venus fly trap, Drosera, वो सारे क्या हैं, वो एग्जाम्पल थे किसके, इंसेक्टिवोरस के। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा पिचर प्लांट। देखिए जो घटपर्णी होता है ये फोटोसिंथेसिस भी करता है, ठीक है, ये फोटोसिंथेसिस भी करेगा, इंपॉर्टेंट है कि पॉइंट याद रखिएगा, ये फोटोसिंथेसिस भी करता है। लेकिन जो इनकी सॉइल होती है ना, जहाँ पर ये उगते हैं वहाँ पर ये सॉइल से नाइट्रोजन नहीं ले पाती, तो नाइट्रोजन लेने के लिए क्या करते हैं, इंसेक्ट्स को खाते हैं। तो ये कार्निवोरस भी हैं और ये अपना खाना खुद भी बना रही हैं, ऑटोट्रॉप्स भी हैं, दूसरे पर निर्भर भी हैं, इंसेक्ट पर निर्भर है, इंसेक्ट को ले रहे हैं क्योंकि इनको चाहिए भैया कुछ इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स, नाइट्रोजन इनको चाहिए। तो नाइट्रोजन इनको मिल नहीं पा रही है सॉइल से, तो ये नाइट्रोजन कहाँ से लेंगे, इंसेक्ट से लेंगे, इसलिए इंसेक्ट्स को भी खाते हैं। तो भैया पिचर प्लांट यहाँ पर आंसर हो गया option number one. Next question देखते हैं, ये देखिए सिम्बायोटिक रिलेशनशिप वाला क्वेश्चन फिर से आ गया। 9 जनवरी 2023, अभी जो रिसेंट पेपर हुई थी उनमें पूछा गया है। निम्न में से प्रीवियस ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है, सब कुछ प्रीवियस ईयर से रिपीट होते हुए इन चैप्टरों से बन रहे हैं। तो दो क्वेश्चन जो बनेंगे ना, ये समझ लीजिए इसी क्लास से आपको दो क्वेश्चन देखने को हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। निम्न में से कौन सा कथन किन्हीं दो प्राणी जीवों के बीच सहजीवी संबंध का सही व्याख्यान करता है? ये जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है, जैसे लाइकेन जो एल्गी था और ये फंगाई के बीच में हो रहा था, या राइजोबियम और प्लांट के बीच में हो रहा था, तो ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप क्यों होता है? तो इसमें क्या होता है, two species of organism derive benefit from each other. जीवों की कोई दो स्पीसीज क्या करती हैं, एक दूसरे को लाभान्वित करती हैं, एक दूसरे को लाभ पहुंचाती हैं। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो यूनिसेलुलर नहीं है, क्या लिखा है, नॉट नहीं है, एक कोशिका नहीं है, वो हमें बताना है। अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, ये सब प्रोटोजोआ की कैटेगरी में आते हैं।
ये अमीबा और पैरामीशियम जो होते हैं वो यूक्रियोटिक तो हैं, लेकिन ये यूनिसेलुलर होते हैं, सिंगल सेल होते हैं, एक कोशिका होते हैं, जबकि जो मोल्ड है, ये फफूंदी जो है, ये फंगाई की कैटेगरी में आती है और ये आपकी क्या है, ये मल्टी सेलुलर है, बहुकोशिकीय है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड ही यहाँ पर यूनिसेलुलर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो हमें यहाँ पर सही करेक्ट स्टेटमेंट जो है वो बतानी है। All living cell have a cell wall, बिल्कुल गलत। प्लांट सेल में थोड़ी सेल, सॉरी एनिमल सेल में थोड़ी सेल वॉल होती है, तो इस वजह से ये गलत हो गया। ये कह रहा है सब में होती है, नहीं। All living cell have a well organise nucleus, ये भी गलत। जैसे हम पढ़ते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी बैक्टीरिया, उनके अंदर तो वेल ऑर्गेनाइज न्यूक्लियस नहीं होता, तभी तो वो क्या है, वो प्रोकैरियोटिक है, तो ये बात भी गलत। सही पूछ रहा है all living cell have cytoplasm, बिल्कुल जितने भी सेल होते हैं, जितनी भी कोशिका होती हैं, उनमें साइटोप्लाज्म होता है, चाहे वो प्लांट सेल हो चाहे वो एनिमल सेल हो। All living cell have chloroplast, animal cell में थोड़ी क्लोरोप्लास्ट होता है, हरित लवक तो केवल प्लांट सेल में होता है, पादप कोशिका में होता है। तो थर्ड ऑप्शन ही यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 55। देखिए यहाँ पर ऑर्गन दे रखे हैं ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम के, मानव पाचन तंत्र के कुछ अंग दे रखे हैं, उनके जो प्रकार्य हैं, जो फंक्शन है, उनसे मैचिंग करनी है। माउथ का कार्य क्या होता है, पीछे से समझाते आ रहे हैं, ये ब्रेक डाउन कर देता है स्टार्च को शुगर में, स्टार्च को शर्करा में विघटित कर देता है। कैसे? माउथ के अंदर क्या होता है, सलाइवरी ग्लैंड, सलाइवरी ग्लैंड ग्रंथि रिलीज करती है सलाइवा लार, और उस लार के अंदर होता है एंजाइम अमाइलेस, और वो अमाइलेस क्या करता है, स्टार को, स्टार्च को शुगर में कन्वर्ट कर देता है। तो ये माउथ का कार्य हो गया। ए का मिलान फोर्थ से, जो कि हमें सेकंड और फोर्थ ऑप्शन में मिलता है। स्टमक क्या करता है, सीक्रेट करता है एसिड को to help digestive juice to act. ये एसिड रिलीज करता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जो कि हेल्प करता है to help digestive juices to act, जो पाचन रस हैं को कार्य करने में सहायता के लिए अम्ल का स्राव करता है, और यही अम्ल बैक्टीरिया को वगैरह को मारने में भी मदद करता है स्टमक में। तो बी का मिलान किससे होगा, फिफ्थ से होगा। अ, भाई आपके दो ऑप्शन बैठ रहे थे ना, सेकंड और फोर्थ, तो फोर बी का मिलान यहाँ तो नहीं दे रखा, फिफ्थ से इसी में दे रखा है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड मेरा आंसर होगा। लीवर क्या करता है, सीक्रेट बाइल, ये बाइल को निकालता है, ठीक है, जो हेल्प करता है किसमें, डाइजेशन ऑफ फैट में, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन में बाद में जाता है। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या होता है, इसमें विली होती हैं for increasing the area of absorption, अवशोषण के क्षेत्र में वृद्धि के लिए यहाँ पर दिग्र रोम होते हैं। विली जो है वो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन स्ट्रक्चर जो बताए थे वो देखने को मिलते हैं। लार्ज इंटेस्टाइन जो हमारी वृद्ध बड़ी आंत है वो क्या करती है, ये यहाँ पर करती है absorb water and some salt from undigested food. अब जो अनडाइजेस्टेड फूड स्मॉल इंटेस्टाइन से निकल गया है, लार्ज इंटेस्टाइन में आ गया है, तो उसमें से भी वाटर और सम सॉल्ट का एब्जॉर्ब करने का काम कौन करता है, लार्ज इंटेस्टाइन करता है। पूछ लिया जाए आपसे तो याद रखेंगे स्टेटमेंट में, लार्ज इंटेस्टाइन का काम क्या कर, होता है, ये वाटर और कुछ जो इंपॉर्टेंट लवण हैं, जो सॉल्ट हैं, उनको अवशोषित करता है, उनका अवशोषण करता है लार्ज इंटेस्टाइन। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो यहाँ पर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, Which of the following condition would increase the rate of evaporation of water from the surface? ये evaporation of water from the surface एक तरह से क्या हो गया, ट्रांसपिरेशन वाला ही हो गया, पानी का भाप बनना या पानी ट्रांसपिरेशन में भी तो पानी भाप की फॉर्म में बाहर निकल जाता है। तो ये यहाँ पर इंक्रीज करने के लिए, अब देखिए होगा आपने एक चीज़ देखी होगी, ये क्वेश्चन वैसे इस चैप्टर से नहीं है पर फिर भी चलिए इसमें हम इसको इंक्लूड कर लेते हैं। कपड़े आप फैला फैला के सुखाते हैं तो आप क्या करते हैं, सरफेस एरिया को बढ़ा लेते हैं, ठीक है। एरिया को बढ़ाने से क्या होता है, इवेपोरेशन का रेट बढ़ जाता है और पानी जो है कपड़ों में से निकल जाता है। तो ये वही वाली बात कर रहा है। अब जैसे पानी को फैला के घेर देंगे तो वो इजीली जल्दी से सूख जाएगा। तो यहाँ पर अगर मुझे इवेपोरेशन की रेट, पानी का जल्दी से भाप बनाना है, इवेपोरेशन और वाटर को बढ़ाना है, तो मुझे क्या करना होगा? तो देखिए ह्यूमिडिटी बढ़ाने से तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, आर्द्रता के समय कपड़े नहीं सूखते, पसीना नहीं सूखता, तो इवेपोरेशन की रेट तो वहाँ पर घट जाएगी। इंक्रीज इन विंड स्पीड, बिल्कुल अगर वायु की वृद्धि हो, हवा अगर तेज तेज चल रही होती है, आपने देखा होगा कपड़े एकदम सूख जाते हैं, क्योंकि इवेपोरेशन या वाष्पोत्सर्जन, इस इवेपोरेशन को ट्रांसपिरेशन से भी कनेक्ट कर सकते हैं, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन यहाँ पर डाला, ठीक है। ट्रांसपिरेशन में भी तो ये हो रहा है, पौधों में पानी जो है भाप बन के बाहर निकल रहा है, ठीक है। डिक्रीज इन टेम्परेचर, देखिए टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो कपड़े जल्दी सूख जाएंगे, टेम्परेचर घटेगा तो रेट ऑफ इवेपोरेशन घट जाएगा। सेम ऐसी सरफेस एरिया बढ़ाने पर, बढ़ाने पर इवेपोरेशन का रेट भी, वाष्पोत्सर्जन का दर भी बढ़ जाता है, लेकिन घटाने पर नहीं बढ़ेगा। कपड़ों को सुकोड़ सुकोड़ के डालेंगे ना तो वो जल्दी से नहीं सूखेंगे, क्यों? क्योंकि इवेपोरेशन का रेट तो आपने घटा दिया। तो डिक्रीज ये सब गलत है। किस केस में इवेपोरेशन का रेट बढ़ जाएगा? इंक्रीज इन विंड स्पीड। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तेरह जनवरी 2023 में ये क्वेश्चन बना। अब देखिए यहाँ पर मैं सिंपल सिंपल आपको जल्दी बता रही हूँ। यहाँ पर ऑर्गन लिखे हैं, ठीक है, जो ऑर्गन है आपके माउथ हो गया, स्टमक हो गया, लीवर हो गया, ये कुछ जूस जो है वहाँ पर सीक्रेट करते हैं, उनका स्राव करते हैं। फूड कंपोनेंट, ये किस फूड के किस घटक पर ये कार्य करते हैं, जो जूस इनमें से निकल रहे हैं फूड के किस घटक पर कार्य करेंगे, उनसे हमें मिलान करना है। माउथ निकालता है सलाइवा, ठीक है, और ये किस पर कार्य करता है, ये कार्य करता है स्टार्च पर। आपको पता है ये स्टार्च को किस में कन्वर्ट कर देता है, शुगर में कन्वर्ट कर देता है। तो हमें ऐसा ऑप्शन ढूंढना है जिसमें ए वन क्या दे रखा हो, स्टार्च दे रखा हो, जो कि एकमात्र थर्ड ऑप्शन ही दे रखा है। स्टमक जो हमारा आमाशय है, पेट है, वो रिलीज करता है डाइजेस्टिव जूसेस जैसे पेप्सिन, रेनिन, है ना, आपने देखा था, मैंने पढ़ाए थे शायद, है ना, जब थ्योरी पढ़ाई थी शायद तब मैंने आपको पढ़ाई, या किसी चैप्टर में मैंने आपको ये पढ़ाए थे। पेप्सिन हो गया, सॉरी एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन ग्लैंड जब मैंने पढ़ाए थे ना, ग्लैंड ग्रंथियाँ जब पढ़ा रही थी मैं, कौन से चैप्टर में हमने ये सब पढ़ा था मुझे ध्यान नहीं आ रहा, मतलब इस सीरीज़ में हमने पढ़ा है, तो वहाँ पर मैंने बताया था पेप्सिन होता है प्रोटीन के सिंथेसाइज में, तो वो डाइजेस्टिव जूसेज वहाँ से निकल रहे हैं, तो वो किसके सिंथेसाइज करते हैं, वो वहाँ पर प्रोटीन के सिंथेसाइज में मदद करते हैं। प्रोटीन का पाचन जो है वहीं से शुरू हो जाता है। अब लीवर जो है बाइल सीक्रेट करता है और किसके, किस कंपोनेंट पर काम करता है, ये फैट पर काम करता है, उसके डाइजेशन में, फूड के अंदर जो फैट है उसके डाइजेशन में ये मदद करता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर होगा। Same as it is Hindi में भी लिखा है, मंड, प्रोटीन, पित्त और वास। ऑप्शन नंबर थ्री हुआ मेरा यहाँ पर आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए ट्रांसपिरेशन, फिर से वाष्पोत्सर्जन से क्वेश्चन बना।
और अब आपको ये पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। ट्रांसपिरेशन क्रिएट सकन पुल, बिल्कुल, which cause water to reach great height at in tall trees, बिल्कुल जैसे चूषण सक, सकन पुल क्या होता है, जैसे स्ट्रॉ से हम ग्लास से नीचे से पानी ऊपर लाते हैं, सेम ऐसे ही वाष्पोत्सर्जन चूषण बल उत्पन्न करता है जो ऊँचे वृक्षों में जल को ऊंचाई तक पहुँचाने का काम करता है, बिल्कुल सही। Transpiration help in maintaining optimum body temperature in the plant, बिल्कुल वाष्पोत्सर्जन पौधों में अनुकूलतम तापमान संतुलित करने में मदद करता है, ये बात भी सही है। Transpiration help in absorption of water by root, पानी को जड़ों से ले जाने तक, ऊपर तक ले जाने का काम, उसके एब्जॉर्प्शन का काम में भी ये मदद करता है। ए बी सी तीनों सही है, it means option number four यहाँ पर आंसर मेरा हो गया। Next question, which of the following process take place in plant. Plant में कौन कौन से प्रक्रम पौधों में संपन्न होते हैं? तो याद रखना है इंजेशन और इजेशन, मैंने पीछे भी बताया था ये इंजेशन और इजेशन ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट नहीं होते सब लिविंग ऑर्गेनिज्म में, तो ये यहाँ पर नहीं होता, इसमें इंजेशन नहीं होता, अंतग्रहण ये कुछ नहीं करते। जैसे हम खाने को अंतग्रहण करते हैं तो इनमें इंजेशन नहीं होता, सेम ऐसे इनमें मल त्याग भी नहीं होता तो इनमें इजेशन भी नहीं होता। तो ये याद रखना होगा, इंजेशन और इजेशन ये दोनों के दोनों ही प्लांट के अंदर नहीं होते। बा-, बाकी एक्सक्रीशन कुछ ना कुछ उत्सर्जित करेंगे ये, है ना, कुछ ना कुछ एक्सक्रीशन वहाँ पर होता है। ट्रांसपिरेशन भी यहाँ पर होता है, एब्जॉर्प्शन भी होता है, जैसे वाटर और मिनरल का एब्जॉर्प्शन कर रहे थे, एसिमिलेशन स्वांगीकरण भी यहाँ पर होता है, तो ई यहाँ पर नहीं होता, तो A B C D it means option number second मेरा आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए the leaves other than green also है क्लोरोफिल, मैंने बताया था एक क्वेश्चन अभी पीछे था, irrespective of colour all leaves can perform photosynthesis, तो वो बात वहाँ पर सही थी। तो leaves other than green also have chlorophyll, बिल्कुल हरित पत्तों, हरी, हरित पत्तों के अलावा अन्य पत्तों में भी पर्ण हरित जो है वो होता है, ये बात बिल्कुल सही है। Photosynthesis take place in these leaves also, बिल्कुल इन पत्तों में भी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया संपन्न होती है, ये बात भी सही है, दोनों ही सही है, रीजन और असर्शन बोथ आर ट्रू, तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो गलत है ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम के विषय में वो हमें बताना है, मानव पाचन तंत्र के संदर्भ में क्या गलत है, ये हम न्यूट्रिशन इन एनिमल में पढ़ते हैं, वहाँ पर ये सब कुछ दे रखा है। Human digestion, small intestine is highly coiled and contain thousand of villi, बिल्कुल सही बात है, जो छोटी आंत होती है वो अति कुंडलित होती है क्योंकि वो बहुत लंबाई में ज़्यादा होती है, इसलिए उसमें कुंडलियाँ होती हैं, और थाउजेंड्स ऑफ विलीज जो हैं वो उसमें होती हैं जो क्या कहते हैं न्यूट्रिएंट्स के एब्जॉर्प्शन में मदद करते हैं। Liver receive bile juice secreted by gall, देखिए लीवर, देखिए यहाँ पर ही बच्चे कंफ्यूज हो जाएँगे, ये जो, अ, क्या कहते हैं यकृत होता है, ये जो लीवर होता है ये रिसीव नहीं करता बाइल जूस को, ये तो सीक्रेट करता है, ये तो स्रावित करता है, अपने अंदर से निकालता है, तो रिसीव थोड़ी कर रहा है, तो यही यहाँ पर इनकरेक्ट हो गया, सेकंड ऑप्शन ही मेरा आंसर होगा।
लार्ज इंटेस्टाइन जो होती है वो वाइडर होती है, वो ज़्यादा चौड़ी होती है, बिल्कुल सही बात है, ये बात भी यहाँ पर सही होगी। Waste product in digestion get collected in rectum, ये हमारा जो मलाशय होता है वहाँ पर एकत्रित होता है और गुदा से निष्कासित हो जाता है और रिमूव फ्रॉम द एनस, और एनस के माध्यम से बाहर निकल जाता है। और ये लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होता है, जो अनडाइजेस्टेड पोर्शन है, जो वाटर और सॉल्ट है, वो वहाँ पे, वहाँ से वो चीज़ें वहाँ पर एब्जॉर्ब करता है लार्ज इंटेस्टाइन, और बाद में जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो हमारे रेक्टम में पहुँचता है और हमारे एनस के माध्यम से बाहर निकल जाता है। तो सेकंड ऑप्शन ही यहाँ पर गलत है, बाकी सब सही है। देखिए यहाँ पर हमसे पूछ रहा है कि कौन कौन से एनिमल Cell के अंदर होते हैं, बहुत ईजी अब तो आपके लिए। Cell वॉल एनिमल Cell में नहीं होती। अब और देखते हैं प्लास्टिड जो होता है, ये जो लवक होता है, इसी में हरित लवक और दूसरे भी होते हैं इसमें, तो ये भाई प्लांट Cell में होते हैं, एनिमल Cell में नहीं होते, तो ये ऑप्शन भी बाहर, तो आंसर होगा option number D. Cell membrane होती है हमारे अंदर, केंद्रक होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होती है, साइटोप्लाज्म, ये सब देखने को मिलते हैं। तो डी यहाँ पर ये पूछ रहा था कौन सा रिप्रेजेंट कर रहा है वो ऑर्गन, वो कोशिकांगों को जो एनिमल जीव कोशिका में होते हैं, तो वो हो जाएगा option number four D. Next question देखते हैं sixty three, dash is the largest gland in our body. तो बहुत ईजी है, ये जो लीवर होता है ये लार्जेस्ट ग्लैंड होता है हमारी बॉडी में, सीक्रेट करता है बाइल जूस को, ठीक है, किसके डाइजेशन में मदद मदद करता है, वसा फैट के डाइजेशन में। तो बात अब आपके माइंड में रट गई होगी बुरी तरह से, तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आप देखिए यहाँ पर फिर से पूछ रहा है identify the type of cell on the basis of information about cell organelle. जो कोशिका के अंग हैं उनके संदर्भ में सूचना के आधार पर कोशिकाओं के प्रकार की यहाँ पर हमें पहचान करनी कि कौन सा एनिमल Cell है, कौन सा प्लांट Cell है। ऑप्शन को देखें पहले, तो ऑप्शन से हमें क्लियर हुआ कि हमें बताना है कि कौन सा प्लांट Cell है, कौन सा एनिमल Cell है। जहाँ पर Cell वॉल आ गई तो सीधी सी बात है वो क्या है, वो प्लांट Cell है। अब देखिए यहाँ पर प्लास्टिड आ गए, लवक आ गए, जब भी लवक आ जाए तो वो भी प्लांट Cell है। तो अब मुझे क्लियर हुआ मेरा जो ए और सी है ये दोनों के दोनों प्लांट Cell हैं, लेकिन जो बी है क्योंकि इसमें कोई भी ऐसा कंपोनेंट नहीं दिख रहा जो कि प्लांट Cell का होगा, ये सारे के सारे एनिमल Cell में होते हैं, कोशिका झिल्ली, रिक्तिका, सूत्र कर्णिका, केंद्रक, तो ये ये एनिमल Cell की बात कर रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर मैच कर रहा है। ए और सी तो मेरे प्लांट Cell है, दोनों पादप कोशिकाओं को बता रहे हैं, लेकिन बी जो है वो क्या बता रहा है, वो जीव कोशिका को बता रहा है। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो आंसर हो गया। Which of the following is not found in the section of leaf, निम्न में से कौन सा एक पत्री के काट में नहीं पाया जाता। गार्ड Cell होते हैं जो बताए थे ना, बीन्स की फॉर्म में होते हैं और पेयर में होते हैं, तो वो आपके गार्ड Cell होते हैं, ये रंध के आसपास ही होते हैं। स्टोमेटा जो होते हैं, रंध जो है ये बिल्कुल पत्तियों में होते हैं। क्लोरोफिल जो होता है वो भी पत्तियों में होता है, लेकिन सूडोपोडिया जो होते हैं तो अमीबा के होते हैं ना। जाइलम तो क्या होते हैं, तो ऊतक होता है जो जल और मिनरल्स का संवहन करते हैं प्लांट में, तो डी और ई नहीं होंगे।
अच्छा कोई दो ही होने हैं तो भैया गार्ड सेल और स्टोमेटा, अच्छा which of the following is not found, ये पूछ रहा है नहीं पाए जाते, तो नहीं पाए जाते तो देखिए भैया ऊपर के तीन तो पाए जाते हैं, तो सूडोपोडिया और जाइलम नहीं पाए जाते, इट मीन्स डी और ई नहीं पाए जाते, तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी सिक्स जो सत्ताईस जनवरी दो हज़ार तेईस में बना। असर्शन, कथन क्या दिया, presence of starch in leaves indicate the occurrence of photosynthesis. बिल्कुल देखिए फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया हुई जहां पर six C O two, six H two O, carbon dioxide और पानी की रिएक्शन होकर वहां पर C six H twelve O six carbohydrate बना और साथ में सिक्स ओ टू ऑक्सीजन वहां पर रिलीज हुई। तो ये जो बना, ये जो कार्बोहाइड्रेट है, तो ये मैंने आपको बताया था पत्तियों में किसकी फॉर्म में स्टोर हो जाता है, क्योंकि हर टाइम तो उन्हें भोजन नहीं चाहिए, रात में भी भोजन चाहिए होगा तो वो स्टार्च की फॉर्म में स्टोर होगा तो वो तब ले लेंगे। तो स्टार्च, ये जो स्टार्च की फॉर्म में पत्तियों के अंदर ये जो स्टोर हो जाता है कार्बोहाइड्रेट, तो सीधी सी बात है ये जब ही स्टोर होगा जब फोटोसिंथेसिस हुआ होगा। तो प्रेजेंस ऑफ स्टार्च बिल्कुल ये बताता है कि पत्तियों ने क्या करा है, पत्तियों में फोटोसिंथेसिस हुआ है, प्रकाश संश्लेषण हुआ है। इसके पीछे का रीज़न क्या दिया है कि कार्बोहाइड्रेट जो बनता है फोटोसिंथेसिस में वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, मंड में, स्टार्च में। बिल्कुल ये बात सही है। तो असर्शन रीज़न दोनों सही हैं और वो उसकी सही व्याख्यान भी कर रहा है। इसी वजह से जब वो स्टार्च की फॉर्म में स्टोर होता है तो हमें वो बता देता है कि फोटोसिंथेसिस हुआ। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर सही होगा, कथन कारण दोनों सही और कारण उसका सही स्पष्टीकरण, सही एक्सप्लेनेशन भी दे रहा है। ऑप्शन वन आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर पूछ रहा है स्टेटमेंट जो सही है अबाउट सेल, कोशिका के बारे में क्या सही है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, जेली लाइक सब्सटेंस होता है, नहीं, जो जेली लाइक सब्सटेंस प्रेजेंट होता है वो तो साइटोप्लाज्म होता है, कोशिकीय द्रव होता है, तो ये तो हुआ गलत। Mitochondria, Golgi body, Golgi body हो गया, ये गोल्गी जो बॉडी होती है इसे आत्महत्या की थैली भी बोलते हैं, क्योंकि ये क्या होता है जितने भी कचरा वचरा होता है उसको इकट्ठा करती है और फिर अपने आप ही फट जाती है, तो आत्महत्या की थैली जो होती है वो गोल्गी बॉडी भी कहलाती है। राइबोसोम्स जो होते हैं प्रोटीन के सिंथेसाइज में मदद करते हैं, याद रखेंगे राइबोसोम्स जो होते हैं वो प्रोटीन के सिंथेसाइज में मदद करते हैं। ये हमारे न्यूक्लियस मेम्ब्रेन में होते हैं, नहीं जरूरी ये न्यूक्लियस मेम्ब्रेन में नहीं होते, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन में नहीं होते, उसके अंदर तो न्यूक्लियस मेम्ब्रेन के अंदर क्या होता है, क्लोरोप्ला वो सॉरी क्रोमोसोम, जीन्स, न्यूक्लियोल्स वो होते हैं, तो बी भी गलत। Nuclear membrane surrounding the nucleus is porous and allowing the movement of material, ये बात सही है। केंद्रक को घेरने वाली केंद्रीय झिल्ली, जो न्यूक्लियस मेम्ब्रेन होती है केंद्रक को घेरने वाली, वो पोरस होती है, वो लचीली, वो पोरस होती है, मतलब उसमें गैप छिद्र टाइप जैसे होती है, जैसे बोलते हैं ना सॉइल पोरस होती है ताकि एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो सके, तो वो पोरस इसलिए होती है ताकि मूवमेंट ऑफ मटेरियल जो है वहाँ पर पदार्थों का संचलन, संचलन जो है वहाँ पर हो सके। तो ये बात सही है। तो यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट पूछा था तो ऑप्शन नंबर थ्री ही सही होगा। बाकी nucleus membrane is made up of thread like structure called chromosome, नहीं ये क्रोमोसोम की नहीं बनी होती, वो तो न्यूक्लियस के अंदर होते हैं, तो ये भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड ही यहाँ पर सही है, बाकी सारे गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो 27 जनवरी 2023 में बना। Largest gland in the human body रट गया होगा भाई, लीवर होता है। Store bile juice gall bladder करता है। Break down starch into sugar saliva करता है। Help in controlling blood sugar level ये पेनक्रियास करता है, और इसी में इंसुलिन हार्मोन की कमी से डायबिटीज़ हो जाता है। ये सारी चीज़ें तो अब आपके माइंड में हमेशा के लिए सेट हो गई होंगी। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है यहाँ पर मेरा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन 69, देखिए सिम्बायोटिक रिलेशनशिप वाला ही क्वेश्चन बन गया। Rhizobium bacteria is often found in the root of gram, pea, moong bean. ये सारे जो प्लांट पौधे होते हैं ये क्या कहलाते हैं, ये लेग्यूमिनस प्लांट होते हैं, फलीदार पौधे होते हैं, जैसे चने, मटर, मूंग बीन। अन्य फलियों की जड़ों में ये राइजोबियम बैक्टीरिया पाया जाता है जो नाइट्रोजन का फिक्सेशन करता है। जीवाणु का पौधा से संबंध, the association of bacterium with the plant is known as, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, सहजीवी संबंध ही बोलते हैं, क्योंकि दोनों एक दूसरे पर न्यूट्रिएंट्स के लिए निर्भर हैं। तो ऑप्शन वन मेरा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seventy, which one of the following assertion is true and which is false about human throat. जो मानव का कंठ होता है उसके विषय में क्या सत्य है और असत्य है ये हमको बताना है। देखिए जो मानव का कंठ होता है ये नीचे की तरफ देखिए गले में थोड़ा उभरा हुआ सा होता है, वो कंठ होता है हमारा, है ना। Wind pipe run adjacent to the food pipe in the throat, बिल्कुल जो हमारा कंठ होता है उसमें जो श्वास नली होती है वो खाद्य नली के बिल्कुल सन्निकट होती है, दोनों एडजेसेंट होते हैं एक दूसरे के, ठीक है। विंड पाइप और फूड पाइप जो हमारा थ्रोट होता है वहाँ पर, ये बात सही है। तो एस वन तो हो गया सही। अब flat like valve is present in the throat, बिल्कुल सही बात है, कंठ में एक पल्ले जैसा वॉल्व जो है वो उपस्थित होता है और वो काम क्या करता है, जो फूड है हमारा विंड पाइप में ना चला जाए, जो फूड है वो हमारा विंड पाइप में तो एयर जाएगी हमारी, तो फूड ना चला जाए इसलिए वहाँ पर एक वाल्व जो है, पट द्वार जो है वो हमारे कंठ में होता है, ये बात भी सही है। ए एस वन और एस टू तो दोनों सही है, अब इस ऑप्शन में तो नहीं होगा, इस में भी नहीं होगा क्योंकि एस टू फॉल्स बता रहा है, यहाँ पर ये एस वन फॉल्स बता रहा है, तो ये सब बाहर हो गए, सीधी सी बात है, इसी से हम अपने आंसर पर आ गए। ऑप्शन नंबर थ्री सही है। Air and food share a common passage in the throat, देखिए दोनों कॉमन पैसेज शेयर नहीं करते कंठ में, कंठ में आके तो ये दोनों अलग हो जाते हैं, एयर का पैसेज अलग हो जाता है और फूड का पैसेज अलग हो जाता है, दोनों अलग हो जाते हैं। तो शेयर सेम वायु और भोजन कंठ में एक रास्ता साझा करते नहीं, कंठ में ये एक रास्ता साझा नहीं करते। तो एस थ्री मेरा फॉल्स है, ठीक है, और एस वन एस टू मेरे सही हो रहे थे, तो इस मीन्स एस फोर भी सही है। समटाइम फूड पार्टिकल जो है वो हमारे विंड पाइप में भी चले जाते हैं, जिसकी वजह से हमें हिचकियाँ हिकअप्स जो है वो आते हैं, ये बात भी सही है। तो S one S two S four सही है और एस थ्री फॉल्स है, it means option number three मेरा आंसर है, आंसर है, आंसर्स नहीं आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seventy one, while observing the onion cell. देखिए जो अनियन Cell है ये क्या है, ये प्लांट Cell के अंदर आ जाएगा, पादप कोशिका के अंदर आ जाएगा। In microscope one notice many blank looking large X structure in the cytoplasm.
कोई कोशिकीय द्रव्य में अनेक खाली दृष्टिगत वृहत एक्स संरचनाएँ देख सकता है। मतलब बड़े बड़े जो ब्लैंक स्ट्रक्चर होते हैं, आपने डायग्राम में पीछे देखा था, वो क्या कहलाते हैं? वो वैक्यूल्स होते हैं। अब देखिए यहाँ पर लिखा है with the same structure in cheek cell are smaller in size. अब देखिए जो चीक Cell होता है वो तो एनिमल Cell है, वो जंतु कोशिका है, और अनियन Cell जो है वो पादप कोशिका है। तो आपको पता है वैक्यूल्स जो होते हैं, जो रिक्तिका होती हैं, ये प्लांट Cell में बहुत बड़ी होती है, यहाँ पर लिखा भी है। और ये एनिमल Cell जो कि चीक Cell है उसमें ये छोटी होंगी। देखिए कैसे घुमा के दिया है क्वेश्चन। बात यहाँ पर किसकी हो रही है? सिंपल बात यहाँ पर वैक्यूल्स की हो रही है, रिक्तिका की हो रही है। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर आंसर है, सीधा सीधा सा। ये हमारे क्या करता है, which give the shape of the cell and also, तभी तो हमने इसको याद है पीछे एक अभी मैच द फॉलोइंग में हमने करा था स्टोर, स्टोर स्टोर हाउस किसको बोलते हैं? वैक्यूल्स को बोलते हैं, क्योंकि ये स्टोर करता है वाटर और न्यूट्रिएंट्स को, जल और पोषक तत्व का भंडारण करता है। X is the storage house, देखिए स्टोरेज हाउस भी बोलते हैं इसको, of amino acid and sugar. तो इसे एक्स को अमीनो अम्ल और शर्करा का भंडार घर भी बोलते हैं। तो कभी कभी पूछ लिया जाए स्टोरेज हाउस किसको बोलते हैं, तो पहली बात तो याद रखेंगे वो वैक्यूल्स को बोलते हैं, क्योंकि ये स्टोर करता है वाटर को, न्यूट्रिएंट को, और साथ में स्टोर करता है क्या, अमीनो एसिड एंड शुगर को। तो यहाँ पर एक्स किसकी बात करें, वैक्यूल्स रिक्तिका की बात कर रहे हैं। ऑप्शन थ्री यहाँ पर आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए identify the following in the context of digestion, पाचन के संदर्भ में निम्नलिखित को पहचानिए। ए बी सी यहाँ पर क्या है ये हमको बताने हैं। Get broken into simple sugar, देखिए सिंपल शुगर में जो ब्रोक होते हैं वो क्या होते हैं, वो आपके कार्बोहाइड्रेट होते हैं, क्योंकि जो कार्बोहाइड्रेट हैं जैसे वीट, राइस, इनके अंदर क्या होता है, स्टार्च होता है, और ये जो स्टार्च होता है ये किसमें बदल जाती है, सिंपल शुगर में बदल जाती है। तो ए तो यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट की बात कर रहा है। ब्रोक डाउन इनटू ग्लिसरॉल, देखिए जो फैटी एसिड होते हैं ये स्मॉल इंटेस्टाइन में, ये जो फैटी एसिड होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में आकर बाद में किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, ये आपके ग्लिसरॉल में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो बी का फैटी एसिड किसको बता रहा है, ग्लिसरॉल को बता रहा है। Break down into simpler amino acid, जो प्रोटीन होता है, मैंने बार बार समझाया है कि जो प्रोटीन होता है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, वो अमीनो एसिड में बदल जाता है। तो सी प्रोटीन को बता रहा है। तो ए बी सी यहाँ पर मिलान हो गया, ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो मेरा आंसर हो गया। यहाँ पर हमसे गलत कथन पूछ रहा है प्लांट और एनिमल Cell के बारे में, पादप और जंतु कोशिका के बारे में जो सही नहीं है वो हमें बताना है। Cell मेम्ब्रेन दोनों में होती है, ये बात सही है। Cell वॉल अब्सेंट होती है, देखिए यही यहाँ पर गलत हो जाएगा। Cell वॉल अब्सेंट नहीं होती, ये तो प्रेजेंट होती है प्लांट Cell में, पादप कोशिका में ये उपस्थित होती है ना कि अनुपस्थित, तो यही यहाँ पर गलत है, बाकी सारे सही हैं। प्लास्टिड जो होता है ये केवल प्लांट Cell में होता है, बिल्कुल अभी हम पीछे देखते भी आ रहे थे। जो लवक होता है ये केवल पौधों की कोशिकाओं में उपस्थित होता है। ये जो साइटोप्लाज्म होता है, कोशिकीय द्रव होता है, ये दोनों में होता है, तो ये भी सही है, तो सेकंड ऑप्शन ही यहाँ पर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what kind of reaction is carried out by the plant to produce the food using carbon dioxide and water in the presence of sunlight.
ये जो हम वाटर का यूज़ कर रहे हैं और साथ में ये जो हम कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ कर रहे हैं in the presence of sunlight, और यहाँ पर नीचे लिखते हैं हम क्लोरोफिल, ये सब होता है इसमें। तो यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन रिएक्शन होती है जिसमें कंबाइन होकर क्या बन जाता है, कंबाइन होकर हमें कार्बोहाइड्रेट, ये जो कार्बोहाइड्रेट है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है C six H twelve O six. तो कार्बोहाइड्रेट यहाँ पर बन जाता है। और ये कैसी रिएक्शन होती है, ये आपकी कॉम्बिनेशन रिएक्शन होती है कि मतलब कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर ने मिलकर क्या बनाया, यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट बनाया, एक कंपोनेंट बना दिया तो वो कंबाइन होकर बन गए, तो ये कॉम्बिनेशन संयुक्त अभिक्रिया होती है। तो ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही होगा। डिकम्पोजिशन क्या होता है, जब सिंगल ब्रेक हो गया दो में, जैसे एमजीओ है, मैग्नीशियम ऑक्साइड है, वो मैग्नीशियम और ऑक्सीजन में ब्रेक हो गया तो वो डिकम्पोजिशन हो गया, वो डिकम्पोजिशन कहलाएगा। न्यूट्रलाइजेशन आपने देखा होगा, एसिड और बेस का न्यूट्रलाइजेशन होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड और सोडियम हाइड्रोक्साइड है ना, फिर आपका सोडियम क्लोराइड कॉमन सॉल्ट वहाँ पर बन जाता है, वो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो गया। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में हम देखते हैं जैसे एफ है, एफ को हटाना है, वो है कोई एल्युमिनियम सल्फेट का सॉल्यूशन है, तो क्या ये उसको निकाल पाएगा, नहीं निकाल पाएगा क्योंकि ये कम रिएक्टिव है। तो ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन वाले हम देखते थे। तो यहाँ पर बात सिंपल किसकी हो रही है, थर्ड ऑप्शन कॉम्बिनेशन रिएक्शन की बात हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, the cell of the onion peel can be observe in a microscope. प्याज के छिलके की कोशिकाओं का अवलोकन सूक्ष्मदर्शी में किया जाता है और नाइन टेंथ में हमने भी एक्सपेरिमेंट खूब किए हैं लेबोरेटरी में। The boundary of the onion cell is called dash. प्याज की कोशिका, बेसिकली प्याज भूल जाए, सिंपल ये कह रहा है प्लांट की बात हो रही है, तो प्लांट सेल की जो बाउंड्री होती है सेल की, वो क्या कहलाती है, वो होती है आपकी सेल मेम्ब्रेन, कोशिका भित्ति, सॉरी कोशिका, हिंदी में क्या बोलते हैं, कोशिका झिल्ली, तो वो सेल मेम्ब्रेन कहलाती है। तो ए तो हो जाएगा हमारा सेल मेम्ब्रेन, जो कि सिर्फ एकमात्र फोर्थ ऑप्शन में ही है, कोशिका झिल्ली। Which is covered by another thick covering, ये जो मोटी कवरिंग होती है जिससे ये कवर, ये जो सेल मेम्ब्रेन है ये एक मोटी थिक कवरिंग से कवर होती है, जिसको हम मोटी थिक कवरिंग, वो उसमें क्या होती है, वो सेल वॉल होती है। वो क्या होती है, वो कोशिका भित्ति होती है। तो बी हमारी यहाँ पर क्या है, सेल वॉल है। The centre dense around round body centre of the cell हम क्या बोलते हैं, ये तो न्यूक्लियस होगा, तो सी तो पक्का न्यूक्लियस है, तो ये ऑप्शन तो वैसे भी बाहर हो रहा था। और फिर ये जो जेली लाइक सब्सटेंस होता है इसे क्या बोलते हैं हम, इसे साइटोप्लाज्म बोलते हैं। इन दोनों से भी आप अपने आंसर पर आ जाते हैं अगर आप फर्स्ट सेकंड में कंफ्यूजन होता, क्योंकि आप कंफ्यूज हो सकते थे कि पहले किसकी बात कर रहा है, सेल मेम्ब्रेन की बात कर रहा है या सेल वॉल की, तो आप इन दोनों से भी अपने आंसर पर जाते कि सी तो केंद्र के सेंटर में जो होता है और जेली लाइक सब्सटेंस जो इनके बीच में भरा होता है वो आपका साइटोप्लाज्म होता है। तो यहाँ पर बात हो रही है ऑप्शन नंबर फोर्थ सही है, ए हमारा सेल मेम्ब्रेन है, बी सेल वॉल है, सी न्यूक्लियस है और डी जो है वो कोशिका द्रव साइटोप्लाज्म है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो छः फरवरी 2023 में बना। अब देखिए जो छः फरवरी है ना, यहाँ पर तीन क्वेश्चन बने थे इन चैप्टरों से। Shikha look at the lower surface of the leaf through a microscope and observe numerous small opening what are these. Shikha ने सूक्ष्मदर्शी की सहायता एक पत्ते की निचली सतह का अवलोकन किया। देखिए निचली सतह का, है ना, ऊपर सरफेस पे नहीं होते स्टोमेटा, निचली सतह पर अवलोकन किया, वहाँ छोटे छोटे छिद्र थे और वो छोटे छोटे छिद्र क्या कहलाते हैं, वो रंध्र होते हैं, वो स्टोमेटा होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकेंड यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जुगाली रूमिडेंट, जो रूमिनेंट्स होते हैं उनसे फिर से क्वेश्चन बना। Correctly describe the process of nutrition in ruminant. निम्नलिखित से जो रोमनथी होती हैं उनमें जो पोषक की प्रक्रिया है उसका सही क्रम क्या होता है। जैसे रूमिनेंट के एग्जाम्पल पूछे गए थे पीछे, जिसमें काव था जो अपने खाने को क्या करते हैं, अपने रूमन, देखिए इनका जो स्टमक, इनका स्टमक चार हिस्सों में बटा होता है, जो आगे वाला हिस्सा होता है वो होता है रूमन। तो उसमें क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, अनडाइजेस्टेड खाने को जो घास फूस है उसको स्वेलो कर लेते हैं, पहले उसको निगल लेते हैं, पहले उसको निगलेंगे, वहाँ पर क्या होता है इनके रूमन में ये पार्शियली डाइजेस्ट होता है, आंशिक रूप से वहाँ उसका पाचन होता है। फिर क्या करते हैं, ये इसको वापस लाते हैं और वापस ला के क्या करते हैं, उसकी चुई करते हैं और फिर जाके इनका कंप्लीट डाइजेशन होता है। तो ये खाने को जो, ये जो खाना इस तरह से स्वेलो कर रहे हैं और उसको पार्शियली डाइजेशन जो हो रहा है, ये क्या कहलाता है, ये कड कहलाता है, ये भी याद रखेंगे। तो यहाँ पर जो सही स्टेप होगा प्रोसेस का वो थर्ड होगा। पहले इन्होंने निगला, फिर उसका पार्शियल डाइजेशन हुआ, फिर उसको वापस ला के च्यू करा और फिर उसका कंप्लीट डाइजेशन हुआ। तो ऑप्शन नंबर थ्री आंसर होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी छः फरवरी में ही है। यहाँ पर हमें पिचर प्लांट है ना, ये इंसेक्ट को ट्रैप करता है, बिल्कुल बात सही है। जो घटपर्णी पौधे होते हैं वो कीड़ों को फंसा लेते हैं, क्योंकि मैंने आपको पूरा समझा दिया था, तो असर्शन तो सही है। अब रीज़न क्या दिया है, pitcher plant does not have chlorophyll to prepare its food, ये बात गलत है। देखिए मैंने बताया था जो घटपर्णी है उनमें क्लोरोफिल होता है, यहाँ पर लिखा भी है पिचर प्लांट जो होते हैं ग्रीन होते हैं, कंटेन क्लोरोफिल में क्लोरोफिल होता है और ये फोटोसिंथेसिस भी करते हैं, ग्लूकोज को सिंथेसाइज करते हैं वहाँ से। अभी इंसेक्टिवोरस प्लांट भी हैं, क्योंकि जो जिस सॉइल में ये उगते हैं वहाँ पर नाइट्रोजन डिफिशिट डिफिशिएंट सॉइल होती है, वो नाइट्रोजन वहाँ पर नहीं होती, तो ये इंसेक्ट से क्या करते हैं, उस नाइट्रोजन जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है नाइट्रोजन, उसको वहाँ ये इंसेक्ट से लेते हैं। तो ये यहाँ पर कह रहा है कि इनमें क्लोरोफिल नहीं होता, जबकि इनमें तो क्लोरोफिल होता है, तो रीजन गलत है, असर्शन सही है। It means A is true and R is false, तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी नाइन, देखिए कट फिर से ही आ गया। जुगाली करने वाले पशुओं में जो भोजन को पद जुगाली दिया गया है, ये क्या इंगित करता है, कड क्या किसको रिप्रेजेंट करता है। इसमें क्या होता है, ये खाने को क्या करते हैं, स्वेलोड कर लेते हैं, उसको पार्शियली डाइजेस्ट करते हैं और फिर उसको वापस लाते हैं। तो वो जो पार्शियली डाइजेस्टेड वाला खाना है जिनके रूमन में स्टोर हुआ है, तो वो वो क्या है, वो कड है। वही प्रोसेस क्या कहलाता है, वो कड कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो यहाँ पर मेरा आंसर हो जाएगा। निगला हुआ और आंशिक पाचित भोजन जो होता है उसे ही हम क्या बोलते हैं, उसे ही हम कड बोलते हैं। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, Which of the following does not occur during photosynthesis, जो प्रकाश संश्लेषण में है उसमें क्या नहीं होता उसके दौरान, ये हमें बताना है। Absorption of light energy by chlorophyll, बिल्कुल क्लोरोफिल नहीं होगी तो फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, क्योंकि क्लोरोफिल एक्टिवेट होता है किसकी प्रेजेंस में, लाइट एनर्जी की, और वो उस लाइट एनर्जी को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है, तो ये बात तो सही है। कन्वर्जन ऑफ, देखिए तीन चार बार बन गया, इसमें लाइट एनर्जी जो है वो केमिकल एनर्जी में बदल जाती है, बिल्कुल प्रकाश ऊर्जा जो है वो रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। अब यहाँ पर reduction of carbon dioxide into carbohydrate, बिल्कुल ये होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड हो जाती है वो रिड्यूस हो जाती है, उसका रिडक्शन हो जाता है, और वो किसमें बदल जाती है, C six H twelve O six carbohydrate में जो है उसमें अब अब चयन उसका हो जाता है, ये बात भी सही है। तो गलत जो यहाँ पर सही नहीं है वो है option number three, oxidation of carbon. देखिए कार्बन का कोई ऑक्सीडेशन नहीं हो रहा है यहाँ पर कि कार्बन से कार्बन डाइऑक्साइड हो, नहीं सीधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं वो तो। तो थर्ड ऑप्शन ही जो है यहाँ पर ये गलत हो जाएगा, यही हमसे पूछ रहा था। तो इस तरह से हमने ये सारे क्वेश्चन देखे। ये क्लास मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको बनाने में भी बहुत टाइम लगा है। वीडियो अच्छा लगता है लाइक करें, शेयर करें और चैनल से बने रहें।